नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Civil 101 में। मेरा नाम है संदीप, कैसे हैं आप सभी लोग? A very good morning to all of you. दोस्तों आज के इस सेशन में हम highway engineering जो है वो पढ़ने जाएंगे। Highway engineering के अंदर अब तक एक सेशन इससे पहले हो चुका है जिसमें हम बात कर रहे थे highway जो है इसकी हिस्ट्री के बारे में, highway की क्यों जरूरत पड़ी या रोड ट्रांसपोर्टेशन जो है वो क्यों इंपॉर्टेंस लेता गया धीरे धीरे विद टाइम, जैसे जैसे व्हील का इन्वेंशन हुआ और उसके बाद जो है हमें एक जगह से दूसरी जगह बाय रोड अगर बाय highway हमें जाना हो तो उसके लिए कैसे कैसे जो है वो प्रोग्रेस हुई हिस्ट्री से लेके प्रेजेंट तक, उसके बारे में बात की थी। दोस्तों आज से हम बात कर देंगे पूरे जो इंजीनियरिंग एस्पेक्ट से हम highway engineering जो है वो पढ़ना शुरू कर देंगे। तो इसी के अंदर बात करेंगे कि एक highway के क्रॉस सेक्शन एलिमेंट्स क्या-क्या होते हैं और उसके बाद Geometric Design के बारे में हम बात करेंगे कि Geometric Design के अंदर क्या-क्या बातें जो हैं वो हमें देखनी होती हैं। आज सेशन हमारा थोड़ा सा जल्दी हो रहा है और इस सेशन के अंदर जैसे, अ, अभी हम highway के जो बिल्कुल बेसिक्स वाले जो पार्ट हैं वो हम कवर करेंगे। आने वाले जो आपका ने-, नेक्स्ट मंडे है उसके बाद से आपको एक फिक्स्ड जो स्केड्यूल है, टाइम टेबल है, उसके अकॉर्डिंग ही सेशन चलेगा, चला करेंगे। अभी कल शाम को क्लास हुई थी और अभी सुबह 8 बजे हम सेशन रख रहे हैं, 9 बजे के बजाय, तो थोड़ा सा जल्दी कवर हो जाए इसलिए। चलिए let us start. चलिए बात करते हैं दोस्तों। तो हम पढ़ रहे हैं, जैसा कि आप सभी को पता है, Civil 101 पर, which is a part of Unacademy and Unacademy is India's largest online learning platform, जहां पर आप अपने ड्रीम एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। और इसके लिए आपको क्या करना होता है दोस्तों, Unacademy की ऐप आज ही इंस्टॉल कर लेनी है। जैसे ही आप Unacademy की ऐप इंस्टॉल करेंगे, आपसे आपका गोल पूछा जाएगा, आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं वो आपका गोल होगा। जैसे अगर आप GATE ESE का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं या GATE ESE की स्पेशल क्लासेस लेना चाहते हैं तो GATE ESE select करें। SSC JE and state AE exam की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप फ्री क्लासेस जो स्पेशल क्लासेस होती हैं वो पढ़ना चाहते हैं तो नीचे लिखा होगा ट्राई Unacademy for free, और इसमें आपको बस एक इनवाइट कोड की जरूरत पड़ेगी और वो आप यूज कर सकते हैं संदीप डबल वन। जैसे संदीप डबल वन आप यूज करेंगे आप फ्री सेशन जो हैं वो देख सकते हैं। अगर सब्सक्रिप्शन पे पढ़ना चाहते हैं तो गेट सब्सक्रिप्शन का बटन होगा। ड्यूरेशन सेलेक्ट करनी है आपको, कितने ड्यूरेशन के लिए आपको सब्सक्रिप्शन चाहिए, कितने ड्यूरेशन तक आप तैयारी कर रहे हैं, एग्जाम्स दे रहे हैं, और उसके बाद वहां पर यूज रेफरल कोड का ऑप्शन होगा तो उसमें आप संदीप डबल वन यूज कर सकते हैं, जिससे आपको 10% ऑफ मिलेगा और साथ ही साथ में आपको एक्सेस मिलेगा Unacademy प्लेटफॉर्म पर थ्रू आउट द कैटेगरी आप किसी भी एजुकेटर की कोई भी क्लास देख सकते हैं। Unacademy पर सॉइल मैकेनिक्स जो है ये चल रहा है SSC JE and state AE exam category के अंदर। दोपहर को 12 बजे इसकी क्लास जो है होती है। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप कोर्स के लिए एनरोल कर सकते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं highway engineering की, और highway engineering शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ चीजें बता दूं कि क्या-क्या पढ़ने वाले हैं हम। Highway engineering के अंदर आप अगर बात करें सबसे बिल्कुल बेसिक से बेसिक, तो हम स्टार्ट करेंगे कहां से। जब भी आप highway के ऊपर जाते हैं, जब भी आप highway के ऊपर जा रहे हैं, let us से कि ये आप highway पर जा रहे हैं यहाँ पे। तो highway के अंदर आप जाते हुए क्या-क्या चीजें आपको देखने को मिलती है, highway में क्या-क्या चीजें जो हैं वो आपको देखने को मिलती है, या फिर आप ऐसे कह लीजिए कि इस highway को यहाँ से अगर आप काट देते हैं, यानी कि इसका क्रॉस सेक्शन देख रहे हैं आप यहाँ से, तो इसको काट के फिर उसके बाद यहाँ से आप देख रहे हैं, इस, इस तरफ से आप देख रहे हैं, तो एक highway के अंदर आपको क्या-क्या चीजें दिखेंगी इस तरीके से यहाँ पर इसके क्रॉस सेक्शन के अंदर। तो सेंट्रल वाला पोर्शन जो है वो थोड़ा सा उठा हुआ होता है, कुछ ऐसा दिखेगा, साइड में स्लोप्स दिखेंगे आपको, ड्रेन दिखेगी यहाँ पर, तो शोल्डर्स दिखेंगे और कंपोनेंट्स जो है इनकी बात करेंगे हम। तो एक highway के क्रॉस सेक्शन के अंदर आपको क्या-क्या चीजें दिखेंगी पहले इसके बारे में बात करेंगे। विड्थ कितनी होती है, लेन की विड्थ कितनी होगी, इसके बारे में जानेंगे हम। फिर उसके बाद हम जानेंगे दोस्तों कि highway के ऊपर अगर आप जाते हैं तो highway पर क्या चीजें, सिर्फ इतना सफिशिएंट नहीं होता है कि आपने एक pavement बना दिया, एक रास्ता बना दिया, आपने एक लेयर बिछा दी है जिसके ऊपर व्हीकल चलने वाले हैं, इतना सफिशिएंट नहीं होता, क्योंकि सिर्फ इतना करना होता तो हम सेफ्टी इंश्योर नहीं कर सकते हैं, हम वहां पर कंफर्ट इंश्योर नहीं कर सकते हैं। जो सिर्फ ये इंश्योर कर रहे हैं हम, अगर आप एक अच्छा pavement बना देते हैं बिना उसको प्रॉपरली डिजाइन किए, तो बस ये होगा सिर्फ और सिर्फ कि आपका व्हीकल जो है वो उसके ऊपर स्मूथली चल सकता है बस, लेकिन कंफर्ट रहेगा या नहीं रहेगा, सेफ्टी रहेगी या नहीं, इसकी कोई गारंटी नहीं है, और वो डेफिनेटली नहीं रहेगी अगर प्लान करके डिजाइन करके नहीं बनाया गया तो। तो क्या-क्या चीजें जरूरी हैं अदर देन कि एक अच्छा pavement सरफेस प्रोवाइड करने के, एक pavement सरफेस प्रोवाइड करने के अलावा क्या-क्या बातें जरूरी है जो एक highway के अंदर अगर हम बात करें। आप इमेजिन करिए एक सिचुएशन कि आप रोड के ऊपर जा रहे हैं और आपने देखे होंगे अक्सर ऐसे पॉइंट, आप रोड के ऊपर जा रहे हैं अपने व्हीकल में और आपने अक्सर ऐसे पॉइंट देखे होंगे जहां पर क्या होता है, एकदम से कोई शार्प टर्न आ गया, एकदम से कोई टर्न आ गया और कुछ ऐसा टर्न आ गया कि यहां से आप जा रहे थे और जब तक आप यहां पे पहुंच गए हैं आपका व्हीकल यहां आ चुका है, तब आपको पता लगता है कि एक व्हीकल जो यहां से आ रहा था वो जस्ट आपके बहुत क्लोज आ चुका है, इतना क्लोज कि एक्सीडेंट की प्रोबेबिलिटी बन गई। तो ऐसे केस में क्या हुआ, यहां पर क्या चीज प्रोवाइड नहीं की गई, यहां पर कमी क्या रह गई कि वो एक्सीडेंट की प्रोबेबिलिटी बनी कि इस यूजर को यहां से आता हुआ यूजर दिख ही नहीं रहा है, पता ही नहीं है कि यहां से कोई व्हीकल आ रहा है, ये प्रॉब्लम हो रही है यहां पर। कुछ जगह ऐसी हो सकती है कि जहां पर प्रॉपर आप देखेंगे अगर तो आपका व्हीकल जो है वो यहां जा रहा था, नेक्स्ट उससे आगे एक और व्हीकल जा रहा था, ये बहुत स्लो चल रहा है ये व्हीकल, सामने से व्हीकल और व्हीकल आते जा रहे हैं, आप अननेसेसरी उसके पीछे आपका मतलब जो रोड की डिजाइन स्पीड है उस डिजाइन स्पीड से वो व्हीकल बहुत धीरे चल रहा है, आप उसको ओवरटेक ही नहीं कर पा रहे हैं। तो ये भी क्या हो गया, एक डिजाइन का क्या है कमी है कहीं ना कहीं कि प्रॉपरली डिजाइन नहीं किया गया इस रोड को, जिसके कारण ओवरटेकिंग में इतने ज्यादा इश्यूज आ रहे हैं। तो जहां पर भी एक्सीडेंट्स की प्रोबेबिलिटी बनती है, सफिशिएंट डिस्टेंस नहीं मिल पाता है यूजर को कि वो ब्रेक्स अप्लाई करे और ब्रेक अप्लाई करने पर व्हीकल रुक जाए आगे एक्सीडेंट होने से पहले। प्रॉपर आपने वहां पर साइन बोर्ड्स नहीं यूज कर रखे हैं, प्रॉपर आपने वहां पर जहां स्पीड ब्रेकर्स की जरूरत थी वो नहीं कर रखे हैं। कोई इंटरसेक्शन है, अगर हम बात करें इंटरसेक्शंस है इनको प्रॉपरली डिजाइन नहीं किया हुआ है कि कोई एक व्हीकल जो है वो इधर से आ रहा था, उसको स्ट्रेट जाना था, यहाँ से व्हीकल को भी स्ट्रेट जाना था, इस इंटरसेक्शन पे कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे हैं, या फिर आप ये कह लीजिए कि यहाँ पर आके एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, तो इन सबको प्रॉपरली डिजाइन करना जरूरी है। आपने देखा होगा अक्सर कि कोई एक पर्टिकुलर मोड होता है या एक टर्न आता है बहुत ज्यादा शार्प होने के कारण, अक्सर वहां पर व्हीकल्स जो हैं जब टर्न लेते हैं, मुड़ते हैं यहाँ से, तो वो क्या हो जाते हैं, रोड से नीचे उतर जाते हैं, या फिर यहाँ पर कोई पेड़ है, बिल्डिंग है, उनसे टकरा जाते हैं, स्किड कर जाते हैं, पलट जाते हैं गाड़ियां। क्यों हो जाता है? क्योंकि टर्न जो है उसको प्रॉपरली डिजाइन नहीं किया गया, वहां पर सुपर एलिवेशन नहीं दिया गया, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बहुत ज्यादा लगी बाहर की तरफ, व्हीकल टॉपल हो गया या स्किड होता है वहां पर, जिसकी वजह से क्या होता जाता है, धीरे धीरे ये रोड जो है इसका आउटर सरफेस, क्योंकि व्हीकल जो होगा वो बाहर की तरफ खींचेगा, आपको पता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगी जब भी किसी कर्व के ऊपर आता है तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगती है M V square upon R. अब ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या करेगी, आपका ये जो व्हीकल है इसको या तो इस डायरेक्शन में ऐसे स्किड करा देगी, व्हीकल ऐसे जा रहा था लेकिन ये इसको क्या करवा देगी, ऐसे इस इस डायरेक्शन में स्किड करवा देगी ऐसे, या फिर टॉपल करवा देगा, ओवरटर्न कर जाएगा वो। यहाँ पर बाहर का जो सरफेस होता है, रोड की बाहर की तरफ आउटर वाली जो एज होती है, वहां पर पॉट होल्स बनने शुरू हो जाएंगे, गड्ढे बनने वहां पर शुरू हो जाएंगे। ठीक है, तो इसलिए इन सारी चीजें, ये सब किसके अंदर आता है कि हम अगर टर्न पे बात कर रहे हैं या हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट की बात कर रहे हैं highway की, तो उसमें क्या-क्या पॉइंट्स हमें ध्यान में रखने होते हैं कि हमारा highway जो है वो एकदम रोड यूजर के लिए स्मूथ रहे, सेफ रहे वहां पर, और जो हम कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं वो कंस्ट्रक्शन भी क्या रहे, इकोनॉमिक रहे। ऐसा भी नहीं है कि हमें बहुत ज्यादा पैसे जो हैं वो अननेसेसरी वेस्ट करने हैं, तो बहुत ज्यादा क्या थोड़े से भी वेस्ट नहीं करने हमें, तो जितना भी अमाउंट हमारे पास हो उसको हमें मैक्सिमम से मैक्सिमम यूटिलाइज करना होता है, उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करना है। ये केस आ गया। और क्या केस हो सकता है, आप इमेजिन करें एक सिचुएशन कि आप हिली रोड्स पे जा रहे हैं, हिल्स पे जा रहे हैं, तो वहां पे पहाड़ों में क्या होगा, अगर एक ऐसी रोड इमेजिन कर लीजिए, एक ऐसा कर्व इमेजिन कर लीजिए कि आप जो है यहां पर थे, आपका व्हीकल यहां था, इस, इस तरफ से भी एक व्हीकल आ रहा था, अब ये चलते जा रहे हैं, इस व्हीकल को ये व्हीकल दिख ही नहीं रहा, और कब जाके दिखता है, जब ये बिल्कुल एकदम इसके पास आ गया, अब जाके दिखेगा। अब अगर दोनों व्हीकल ब्रेक अप्लाई करना भी शुरू करें तो भी कॉलिजन को अवॉइड नहीं किया जा सकता, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि ब्रेक अप्लाई करेंगे और आप एकदम से जहां थे वहीं एकदम से फ्रीज हो जाएंगे। टाइम लगेगा व्हीकल को, फ्रिक्शन को काम करने में कि वो उसकी स्पीड को जीरो तक लेके आए। तो कोलिजन अवॉइड करने के लिए सफिशिएंट डिस्टेंस की जरूरत है, सफिशिएंट एक दूरी की जरूरत है कि व्हीकल भी रुक पाए, और वो एक ऐसी दूरी भी आपके पास हो कि आपको ये दिख जाए कि सामने से व्हीकल आ रहा है तो हम ब्रेक्स अप्लाई करें या फिर हमें जो भी आप, आपको लेफ्ट टर्न लेना है, राइट लेना है, वहां पर स्पेस अवेलेबल है या नहीं है, तो कैसे इस कॉलिजन को अवॉइड करना है, तो उसके लिए मिनिमम डिस्टेंस अवेलेबल होना चाहिए। तो ये कैसा कर्व है, आप चढ़ाई पर जा रहे हैं तो क्या है, ये वर्टिकल कर्व है। यहाँ पर वर्टिकल डायरेक्शन में हम बात कर रहे हैं इन कर्व्स की। अगर आप मोड़ पे जा रहे हैं, टर्न पे अगर आप जा रहे हैं, तो कैसे डायरेक्शन की बात कर रहे हैं, हम हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट की बात कर रहे हैं। लेफ्ट टर्न लेना है, राइट टर्न लेना है, हॉरिजॉन्टल प्लेन में बातें हो रही है यहाँ पर। और यहाँ क्या हो रही है, वर्टिकल प्लेन के अंदर बात हो रही है। अब आप देखें, सेम सिचुएशन इमेजिन कर लीजिए कि एक वैली है, इसे क्या बोल देते हैं, वैली कर्व। ऐसा कर्व अगर आपके पास होता है तो वैली कर्व के अंदर भी क्या दिक्कत आ जाएगी। अगर आप दिन में चल रहे हैं, दिन में यहां से आप जा रहे हैं इस डायरेक्शन में और सामने से एक व्हीकल आ रहा है या कोई भी ऑब्स्टेकल है यहां पर, कोई भी रुकावट है, जरूरी नहीं है व्हीकल, कोई भी रुकावट हो सकती है, तो आप यहां से चलते जा रहे हैं तो दिन में तो डायरेक्टली देख सकते हैं एक दूसरे को, दूर दूर दिख जाएगा कि हाँ सामने से कोई ऑब्स्टेकल पड़ा है रास्ते में, मान लीजिए कोई बारिश के कारण पेड़ गिर गया, कुछ भी ऐसा ऑब्स्टेकल आ गया, रुकावट आ गई, तो दिन में तो दिख जाएगा। लेकिन रात में अगर हम बात करेंगे तो रात के अंदर हेडलाइट जो है वो तो सीधी जाएगी, सीधा पॉइंट करेगी, तो रात को हेडलाइट तो सिर्फ यहां तक का आपको दिखाएगी, ज्यादा से ज्यादा आगे का दिख ही नहीं पाएगा, और हो सकता है ऑब्स्टेकल यहाँ हो जस्ट। तो कैसे हम इन वर्टिकल कर्व्स को भी डिजाइन करें कि जब रोड कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, हम highway बना रहे हैं, तो वर्टिकल कर्व्स किस प्रकार से हम दें कि सफिशिएंट विजिबिलिटी हमेशा वहां पर बनी रहे, जिसके कारण कोई भी एक्सीडेंट जो हैं वो ना हो, अवॉइड किए जा सके। ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि ठीक है विजिबिलिटी है, लेकिन आपने ऑब्जर्व किया होगा ना कई बार एकदम से आप ऐसे किसी वैली कर्व पे जाते हैं, ऐसे ढलान पे जा रहे हैं और फिर, फिर एकदम से वापस जो है ऊपर जाना हो रहा है, तो व्हीकल को नुकसान भी नहीं होना चाहिए, एकदम से कोई झटका जो है वो नहीं लगना चाहिए, पैसेंजर्स को डिस्कम्फर्ट नहीं होना चाहिए। highway अगर डिजाइन कर रहे हैं तो वो एकदम बिल्कुल हर तरीके से, चाहे सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से चाहे कंफर्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो अच्छा होना चाहिए, एक कंफर्टेबल जर्नी प्रोवाइड कर सकें हम। ठीक है, अब देखिए, I hope आपको समझ में आ गया होगा कि क्या-क्या चीजें हमें देखनी है। highway के बारे में जानेंगे, उसके क्रॉस सेक्शन एलिमेंट्स के बारे में जानेंगे, Geometric Design में पढ़ेंगे कि कैसे हमें इसको ज्योमेट्रिकली डिजाइन करना है। Geometric Design के अंदर मतलब कि इसके डायमेंशन कैसे होने चाहिए, स्लोप कैसा आपको देना है। अब स्लोप भी दो प्रकार के होंगे। कैसे स्लोप होंगे कि आप अगर highway को देख रहे हैं तो एक तो इसके क्रॉस स्लोप की बात करेंगे। क्रॉस स्लोप का मतलब कि ऐसे कुछ इस तरीके से कि आपकी गाड़ी जो है इतना ज्यादा स्लोप भी नहीं होता, बस दिखाने के लिए मैं बता रहा हूं आपको कि आपका व्हीकल जो है वो यहां पर कुछ इस प्रकार से चल रहा है, आपका व्हीकल ऐसे इस डायरेक्शन में रोड के ऊपर जा रहा है। तो ये तो हो गया क्रॉस सेक्शन में आप देख रहे हैं, ताकि अगर बारिश आए तो बारिश का पानी जो इसके ऊपर रोड के सरफेस के ऊपर, pavement के सरफेस के ऊपर गिरे तो वो ऐसे साइड में निकल जाए और साइड में जो हमने ड्रेन बना रखी होगी उसके थ्रू वो बाहर निकल जाए। एक ये वाला स्लोप की अगर आप बात कर रहे हैं तो ये कौन सा स्लोप है, क्रॉस स्लोप की बात करते हैं। फिर एक स्लोप आपका हो सकता है जिसका इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, अनटिल अनलेस हम बात कर रहे हैं ग्रेडियंट पे जाने के, चढ़ाई पे या ढलान ढलान पे जाने की बात कर रहे हैं, तो लेंथ की डायरेक्शन में अगर हम बात करें तो लेंथ की डायरेक्शन में अगर हम देखेंगे तो कितना हॉरिजॉन्टल चलने पर कितना वर्टिकल स्लोप आ रहा है इसकी बात करते हैं। या फिर आप ऐसे कह लीजिए आप रीजन एक्सप्रेस कर रहे हैं, प्लेन रीजन की बात कर रहे हैं, या फिर आप रोलिंग टेरेन की बात कर रहे हैं, या फिर आप हिली टेरेन की बात कर रहे हैं। तो इसकी अगर इसको अगर आप डिफाइन करेंगे तो ऐसे डिफाइन करेंगे कि कितना डिस्टेंस चलने पर, कितना हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस चलने पर कितना आप वर्टिकल डिस्टेंस कवर कर लेते हैं। इस जगह के मुकाबले अगर आप यहाँ पर खड़े हैं और आपका मित्र जो है वो दो किलोमीटर दूर खड़ा है, तो आपके दो किलोमीटर के डिस्टेंस में मीन सी लेवल के रेफरेंस में आप माने तो आपसे आपका दोस्त कितनी हाइट पर खड़ा है, तो आप ऐसे कह लीजिए। तो इसके बारे में बात करते हैं लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन के बारे में। highway में दो शब्दों का अक्सर प्रयोग होगा, एक लॉन्गिट्यूडिनल एक लेटरल, दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगर आप ये रोड थी, इस रोड के सरफेस के अलोंग अगर आप बात करेंगे, लेंथ के अलोंग अगर आप चल रहे हैं, तो आप क्या कहेंगे कि आप कौन सी डायरेक्शन में चल रहे हैं, लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन में चल रहे हैं। कौन सी डायरेक्शन में चल रहे हैं, लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन में, लेंथ की डायरेक्शन में आप चल रहे हैं। अगर कहीं पर कर्व आ गया, जैसे अगर हम माने कि यहां पर कर्व था, तो आपका व्हीकल जो आ रहा था इस तरफ से ऐसे जो आ रहा था, अब रोड के सरफेस के या रोड की लेंथ के जिस डायरेक्शन में रोड जा रही थी इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में अगर हम बात करेंगे तो ये कौन सी डायरेक्शन होती है, लेटरल डायरेक्शन होती है। तो जब भी आप highway पे जा रहे हैं, रोड पे जा रहे हैं आप, और आप ब्रेक्स अप्लाई करते हैं, तो ब्रेक्स अप्लाई करेंगे तो फ्रिक्शन काम करना शुरू करेगा। अब जो फ्रिक्शन लगता है वो फ्रिक्शन कैसे लगता है, आप यहां से आपका व्हीकल जा रहा था और ब्रेक्स अप्लाई किया आपने, तो वो फ्रिक्शन जो लगता है वो कौन सा लगता है, लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन का फ्रिक्शन लगता है। जब आप टर्न पे होते हैं, जब आप टर्न पे होते हैं, आपका व्हीकल ऐसे सीधा आ रहा था और एकदम से यहाँ टर्न आया, तो टर्न पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगा और आपका व्हीकल ऐसे साइड की डायरेक्शन में साइड वेज जाना शुरू कर देगा। तो आपके व्हीकल के जो टायर्स हैं वो क्या करेंगे, ऐसे साइड वाली डायरेक्शन के अंदर ऐसे स्किड कर रहे हैं यहाँ पर, तो साइड वेज या फिर लेटरल डायरेक्शन में फ्रिक्शन वहां पर एक्ट करता है। तो जहां पे भी टर्न की बात करेंगे, हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट की बात करेंगे, हॉरिजॉन्टल कर्व की बात करेंगे, जहां पर भी वहां पर लेटरल वाला फ्रिक्शन एक्ट करेगा। और अगर हम बात कर रहे हैं ब्रेकिंग की, कि आपने व्हीकल को रोक दिया, ब्रेक्स अप्लाई किए, कितना मिनिमम डिस्टेंस चाहिए कि आप ब्रेक अप्लाई कर पाएं, सामने कोलिजन ना हो, तो वहां पे बातें होंगी लॉन्गिट्यूडिनल वाले डायरेक्शन की। तो इनको ध्यान में रखना है, इन शब्दों का मतलब आपको पता होना चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं। नहीं दोस्त अभी कोई इंफॉर्मेशन नहीं है सच पेपर लीक वगैरह की। चलो आगे बढ़ते हैं, हम डायरेक्ट highway के जो क्रॉस सेक्शन एलिमेंट है इनकी बात करते हैं, या फिर हम बात करते हैं Geometric Design की। तो Geometric Design साधारण भाषा में जो अभी हमने समझा क्या क्या चीजें हमें ध्यान में रखनी जरूरी होती हैं, वही सब बात कर रहे हैं यहाँ पर। Geometric design of highways deals with the dimensions and layout of visible features of highway. जो भी आपको highway के ऊपर दिखता है, highway पे आपको क्या दिखता है कि रोड की विड्थ कितनी है, highway पे आपको क्या दिखता है कि अगर बिल्कुल इंजीनियरिंग दृष्टि से अगर आप देखेंगे तो highway पे आपको क्या दिखेगा कि रोड जो है वो थोड़ी थोड़ी साइड की तरफ ढलान बनी हुई है या कैम्बर उसके ऊपर है, नीचे सेंटर पोर्शन से थोड़ी सी उठी हुई है वो। तो ये जो भी फीचर्स आपको highway के ऊपर देखने को मिलते हैं वो कैसे हैं, ज्योमेट्रिक फीचर्स हैं उसके, या फिर वो ज्योमेट्रिकली डिजाइन कर रहे हैं हम यहाँ पर। क्यों डिजाइन कर रहे हैं? ताकि व्हीकल जो है वो उसका मेंटेनेंस जो है वो मिनिमम रहे। ऐसा नहीं है कि आप एक ऐसा highway design कर दें कि उसके अंदर व्हीकल जो है बार बार आपको ब्रेक सप्लाई करने पड़ रहे हैं, बार बार टर्न्स आ रहे हैं, टायर ज़्यादा घिस रहे हैं, स्किडिंग ज़्यादा हो रही है। तो क्या हो रहा है, व्हीकल जो है उसकी सेफ्टी रहे, उसका मेंटेनेंस कम रहे, कंफर्टेबल होना चाहिए, जो भी यूज़र उसको रोड को यूज़ कर रहा है उसके लिए कंफर्टेबल हो, सेफ्टी रहनी चाहिए, एक्सीडेंट्स की प्रोबेबिलिटी कम से कम हो, वहाँ पर मिनिमाइज कर देनी चाहिए यहाँ पर। अब अक्सर आप सुनते होंगे ना कि एक ऐसा हर किसी गांव शहर के आसपास एक आधी जगह ऐसी ज़रूर होती है जहाँ पर जो है हम अगर बाहर जाते हैं, स्पेशली जब हम ड्राइविंग सीख रहे होते हैं, छोटे होते हैं, उस वक्त घर वाले बोलते हैं कि नहीं नहीं उस वाले मोड़ पे नहीं जाना, वहाँ वाले मोड़ पे ना ऐसे ऐसे करके एक स्टोरी सुनाई जाती है आपको कि हाँ सन 1987 में एक ऐसा एक्सीडेंट हुआ था जिसमें पूरी फैमिली थी, वो उनकी डेथ हो गई, उसके बाद से वो पूरी फैमिली भूत बन के वहीं पे बैठी हुई है, अब जो भी वहाँ से गाड़ियाँ निकलती हैं उनका एक्सीडेंट हो जाता है, रात को और ज़्यादा हो जाता है। तो वो फिर ऐसी स्टोरी एसोसिएट कर देते हैं कि वहाँ से निकलो तो बहुत ही ध्यान से निकलो, एकदम अलर्ट होके निकलो। एक्चुअल कंडीशन क्या है कि वहाँ का कुछ ना कुछ जो है, अगर उस रोड की बात करें उसके डिज़ाइन में कहीं ना कहीं कमी रही हुई है, या तो प्रॉपर साइट डिस्टेंस अवेलेबल नहीं है वहाँ पर, या फिर प्रॉपर कर्व अवेलेबल नहीं है, प्रॉपर रेडियस अवेलेबल नहीं है, जिससे कि उस टर्न से मुड़ने वाले व्हीकल जो हैं वो स्मूथली मुड़ पाएँ, सामने से व्हीकल जो आ रहे हैं उनको देख पाएँ, कोलिजन अवॉइड कर पाएँ। तो ये सारी सिचुएशन जो है ठीक है, पहले इतनी ज़्यादा जानकारियाँ नहीं होती थी तो इस तरीके से स्टोरी फ्रेम कर दी जाती थी कि उस जगह पर बहुत एक्सीडेंट्स होते हैं। बात सही है कि होते हैं, लेकिन किस वजह से होते हैं वो आइडेंटिफाई कौन करेगा? एक civil इंजीनियर जो कि highway को प्रॉपरली डिजाइन करके बताएगा, या फिर अगर कोई ऐसी जगह है जहां पर इतने सारे एक्सीडेंट्स हो रहे हैं तो उसका रीजन आइडेंटिफाई किया जाएगा कि किस वजह से हो रहे हैं, क्या कमी है वहां पर उस रोड के अंदर, और फिर उसको हम रेक्टिफाई कर देंगे। The features normally considered are the cross section elements, sight distance consideration. Cross section मतलब highway के क्रॉस सेक्शन को हम देख रहे हैं, क्या क्या फीचर्स आपको दिख रहे हैं, इनके बारे में बात करेंगे अभी थोड़ी देर में। हॉरिजॉन्टल कर्वेचर, हॉरिजॉन्टल टर्न ले रहे हैं आप यहाँ पर। ग्रेडियंट, चढ़ाई पर जा रहे हैं, ढलान पर जा रहे हैं, तो क्या क्या चीजें ध्यान में रखनी है highway को डिजाइन करते वक्त। एंड इंटरसेक्शन, जब भी एक रोड दूसरी रोड को इंटरसेक्ट कर रही है, दो या दो से ज्यादा रोड्स आपस में इंटरसेक्ट कर रही है एक जगह से, तब हम इनके बारे में बात करते हैं। Proper geometric design will help in reduction of accidents and their severity. Accidents को या तो खत्म ही कर देंगे, रिड्यूस कर देंगे कि एक्सीडेंट्स ना हो, या फिर सीवियरिटी की मतलब अगर होने की प्रोबेबिलिटी बन भी जाए, कोई ऐसा एकदम शार्प टर्न आ भी जाए जहां अवॉइड ही नहीं किया जा सकता, जैसे हिली रोड्स में अगर हम बात करें तो एकदम बिल्कुल हॉरिजॉन्टल प्लेन रोड्स तो वहां बना ही नहीं सकते, या फिर एकदम स्मूथ कर्व तो वहां बना ही नहीं सकते, कुछ ना कुछ शार्प तो रहेगा ही। लेकिन हम सीवियरिटी घटा देंगे कि इतना खतरनाक एक्सीडेंट नहीं होगा, होगा तो माइनर से होंगे और अवॉइड करने लायक होंगे, अवॉइड किए जा सकते हैं, ऐसे होंगे। Therefore, the objective of geometric design is to provide optimum efficiency in traffic operation and maximum safety at reasonable cost. ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा पैसा अननेसेसरी हम लगा रहे हैं वहां पर।
रीजनेबल कॉस्ट पर सेफ्टी और कंफर्ट के साथ highway design कर पाएँ हम। यहाँ पर क्या क्या एलिमेंट्स होते हैं यहाँ पर, इनमें अगर हम बात करें क्रॉस सेक्शन के, साइड डिस्टेंस के, यानी कि देखने से रिलेटेड कि आपको कोई प्रॉपर सामने से आता हुआ व्हीकल दिख पा रहा है या नहीं, टर्न पे दिख पा रहा है या नहीं, इनके बारे में बात करेंगे। हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट कि जब भी आप टर्न ले रहे हैं, कर्व पे जा रहे हैं, इनके बारे में बात करेंगे। वर्टिकल अलाइनमेंट यानी कि जब भी आप चढ़ाई पर, ढलान पर जा रहे हैं, इनके बारे में बात करेंगे। टाइप्स ऑफ रोड को अगर हम डिफाइन करें, क्या क्या प्रकार की रोड हो सकती है हमारे पास। अब यहाँ से हमारे प्रॉपर highway engineering शुरू हो गया है। तो टाइप्स ऑफ रोड की बात करें तो रूरल रोड्स हो सकती हैं, जो ग्रामीण इलाकों से जो सड़कें निकलती हैं, रूरल रोड जिसके अंदर आते हैं नेशनल हाईवेज। नेशनल highway की बात करें तो नेशनल highway जो हैं वो अलग अलग स्टेट्स को ज्वाइन करते हैं। एक्सप्रेस वे की अगर बात करें तो ये स्पेशल highway होंगे या फिर स्पेशल रोड्स हैं जिनके ऊपर स्पेशल फैसिलिटीज प्रोवाइड की गई है कि आप स्पीड जो है अच्छी स्पीड के ऊपर without any obstructions, less intersections, very less intersections आप अच्छे से ट्रेवल कर पाएँ लॉन्ग डिस्टेंसेस, जब एक जगह से बहुत ही दूरी पर आपको जाना है। स्टेट हाईवेज की बात करें तो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स को कनेक्ट करने वाले किसी स्टेट के अंदर जो हाईवेज होते हैं स्टेट highway कह देते हैं। मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड जो हैं ये किसी पर्टिकुलर एरियाज को ज्वाइन करते हैं यहाँ पर। अदर डिस्ट्रिक्ट रोड उससे छोटी रोड्स आ जाते हैं। विलेज रोड्स अलग अलग विलेजेस को ज्वाइन करने वाली जो रोड्स होती हैं उनके बारे में हम बात करते हैं। शहरी इलाकों से अर्बन रोड से, अर्बन रोड्स की अगर हम बात करें या अर्बन एरिया से जो पास करती हैं उनके अंदर अब एक्सप्रेस वे भी वहां से पास कर सकता है। आर्टीरियल रोड हो सकते हैं। आर्टीरियल रोड का मतलब होता है कि शहर के अंदर बहुत ही ज़्यादा जो ऑक्यूपाइड या रोड्स होती हैं जहां पर बहुत ज़्यादा व्हीकल चलते हैं, आर्टीरियल रोड्स हो सकती हैं। उनकी सब आर्टीरियल रोड्स या फिर कलेक्टर रोड्स अलग अलग एरिया से जो आके ट्रैफिक वहां पर आ रहा है उसके अंदर कलेक्टर रोड्स हो सकती हैं। लोकल स्ट्रीट्स होंगी यहाँ पर, ये अर्बन एरियाज के अंदर जो देखने वाली रोड है वो। अब हम डिज़ाइन करेंगे, अगर highway को अगर हम डिज़ाइन कर रहे हैं तो हम एक डिज़ाइन व्हीकल मानेंगे कि हाँ किसके लिए आप डिज़ाइन कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं। कुछ तो एक व्हीकल मानना पड़ेगा कि हाँ इस व्हीकल के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखेंगे कि highway पे अगर ये चलेगा तो कितनी इसकी स्पीड होनी चाहिए, अगर टर्न लेगा तो कितना रेडियस चाहिए इसके लिए, टर्न पे स्पीड कितनी होनी चाहिए, इसकी इसकी हाइट कितनी होनी चाहिए, विड्थ कितनी होनी चाहिए। तो एक ऐसा व्हीकल जिसके अकॉर्डिंग हम highway को डिज़ाइन कर रहे हैं उसे हम क्या कह देते हैं, डिज़ाइन व्हीकल कह देते हैं। अब वो डिज़ाइन व्हीकल जो है उसके, अब ऐसा नहीं है ना, आपने देखा होगा, चाहे आप जो मर्जी व्हीकल देख लीजिए, जो मर्जी आपको ब्रांड पसंद हो वो ब्रांड का आप व्हीकल देख लीजिए, जो डिज़ाइन चाहिए आपको वो देख लीजिए आप। एक पर्टिकुलर सेगमेंट की अगर हम बात करेंगे तो उसके डायमेंशंस लिमिटेड ही होते हैं। आप अगर हैशबैक गाड़ी देख लीजिए तो उसकी जो लेंथ है, डायमेंशंस जो हैं वो आप एक लिमिटेड ही देखेंगे। ऐसा नहीं है कि किसी पर्टिकुलर एक ब्रांड ने बहुत ज़्यादा लेंथ में बढ़ा दी या विड्थ बहुत ज़्यादा उसकी कर दी। डायमेंशंस जो हैं वो स्पेसिफाइड रहते हैं कि इस डायमेंशन से ज़्यादा डायमेंशन का आपका व्हीकल नहीं होना चाहिए। तो ये कौन स्पेसिफाई करता है? अगर हम बात करें रेगुलेशंस की, तो जैसे हमने बात की थी कि शुरू में जब जयकार कमेटी जो है उन्होंने एक टेक्निकल बॉडी के बारे में सिफारिश की कि एक टेक्निकल बॉडी होनी चाहिए जो रेगुलेशंस बनाए या फिर जो एडवाइस करे कि कैसे highway जो है उसके ऊपर और वर्क किया जाए, कैसे हम उस पर रिसर्च करेंगे या फिर आगे जो है एक स्मूथ ट्रैफिक फ्लो उसके ऊपर हो पाए, तो उसके अंदर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस की बात करते हैं। कुछ हमारे पास की व्हीकल जो है इनके पर्टिकुलर यही डायमेंशन हो सकते हैं, इतना वेट हो सकता है, ऐसा डिज़ाइन होना चाहिए। और अगर हम बात करें अलग अलग टाइप के व्हीकल की कि ट्रांसपोर्ट व्हीकल है यानी कि कमर्शियल व्हीकल है जो सामान लेके जाएगा, ट्रक्स हैं, बसेज हैं, इनके डायमेंशंस जो हैं वो भी स्पेसिफाई किए जाते हैं, इनकी हाइट स्पेसिफाई की जाएगी, विड्थ स्पेसिफाई की जाएगी। इन सब चीज़ों के बारे में जो हम बात करते हैं इन्हीं स्पेसिफिकेशन, तो ऐसे व्हीकल को हम बोलते हैं डिज़ाइन व्हीकल, कि एक डिज़ाइन व्हीकल जो है इसके डायमेंशन ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे हो सकते हैं, इसकी हाइट ज़्यादा से ज़्यादा इतनी हो सकती है। तो ये डिज़ाइन व्हीकल होता है। तो डिज़ाइन व्हीकल के अकॉर्डिंग हम बातें करते हैं। अब डिज़ाइन व्हीकल के अंदर अगर पिछले साल की बात करें तो क्वेश्चन क्या आया हुआ पिछले साल के अंदर, क्वेश्चन के अंदर लेंथ पूछ ली थी आपसे, लेंथ या डायमेंशन की बात करें अगर, लेंथ कितनी होती है, हाइट कितनी होती है, इनके बारे में SSC के अंदर क्वेश्चन पूछा था लास्ट ईयर के अंदर। यहाँ पर motor vehicle other than transport having not more than two axle. Axle क्या होते हैं? आपकी कार जो होती है उसके अंदर दो एक्सेल होते हैं, एक फ्रंट वाला एक पीछे वाला, जिसके साथ जो है जो आपके व्हील्स या टायर्स जो हैं वो अटैच्ड होते हैं। अब व्हील किसको बोलते हैं? व्हील तो पूरा पहिया हो गया। टायर्स क्या होते हैं? जिस जो सिर्फ इसके ऊपर ब्लैक वाला पोर्शन लगा होता है वो टायर होते हैं। आई होप इतना आपको पता ही है। तो ये इसकी अगर हम बात करें तो एक व्हील और या फिर टायर कह लीजिए आप इस तरफ, और दूसरी तरफ जो है वो भी कनेक्टेड होते हैं। तो इनके बीच में जो यहाँ पर एलिमेंट प्रेजेंट है इसे हम क्या कह देते हैं, this is known as axle कह देते हैं। तो दो से ज्यादा एक्सेल ना हो, motor vehicle other than transport having not more than two vehicle, तो 9.5 मीटर जो है इसकी लेंथ हो सकती है। Transport vehicles with rigid frame with two और मोर एक्सेल, दो से ज्यादा एक्सेल हो तो उसका 11.25 मीटर तक लेंथ हो सकती है। Articulated vehicle with more than two axles, एक से ज्यादा एक्सेल्स अगर उसके ऊपर हो, या फिर आप ऐसे कह लीजिए कि जैसे दो कॉम्बिनेशंस हों, दो बॉक्स बने हों, उनको ज्वाइन कर रखा हो, जैसे कि जो मल्टी एक्सेल वाले जो ट्रक्स होते हैं उनकी अगर हम बात करें तो ऐसे व्हीकल जो हैं वो 11.25, sorry articulated vehicle with more than two axles 16 metre तक हो सकता है। ट्रक या फिर ट्रेलर, ट्रैक्टर ट्रेलर की अगर हम बात करें तो 18 मीटर इसकी लेंथ हो सकती है। विड्थ ऑफ व्हीकल की बात करें तो मोटर व्हीकल ट्रांसपोर्ट या फिर जो बड़े वाहन है उनके अलावा 2.5 मीटर तक इनकी विड्थ, और अगर ट्रांसपोर्ट व्हीकल है, कमर्शियल व्हीकल है, बस है, इनकी बात करें अगर हम, तो ये आपका 2.7 मीटर तक इनकी विड्थ हो सकती है। डबल डेकर बसेस की height 4.75, other for normal application 3.8 metre. ISO containers जो होते हैं या ट्रेन के ऊपर आपने कंटेनर्स देखे होंगे, ट्रक के ऊपर कंटेनर रखे होते हैं जो सामान लेके जाते हैं, उनकी अगर हम बात करें तो वो 4.2 मीटर हाइट हो सकती है इनकी। तो ये डायमेंशन से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया हुआ है अब तक इनसे रिलेटेड, तो वो आप एक बार नज़र मारेंगे, फिर कभी कोई क्वेश्चन दिखेगा तो आप क्लिक कर पाएंगे कि क्या है।
नेक्स्ट, उसके बाद आगे बढ़ते हैं टोपोग्राफी। क्या क्या पढ़ा अभी तक? पहला पढ़ा हमने टाइप ऑफ रोड, इसमें याद करने जैसा कुछ भी नहीं है, आपको अपने आप पता है कि क्या होते हैं ये, और क्वेश्चन इससे आएगा भी नहीं ऐसा कोई क्वेश्चन। तो टाइप्स ऑफ रोड में हमें पता है ग्रामीण इलाकों से जाने वाली सड़कें रूरल रोड, शहरी इलाकों से जाने वाली अर्बन रोड हमारे पास। टाइप ऑफ व्हीकल, ऐसा व्हीकल जिसको देख के हम रोड जो है उसको डिजाइन कर रहे हैं, उसके एलिमेंट्स को डिजाइन कर रहे हैं, वो डिजाइन व्हीकल। यहाँ से बात आ जाती है क्वेश्चन वाली, जिसके अंदर अब तक क्वेश्चन जो है यहाँ से एक बार पूछा हुआ है कि आपके डायमेंशंस के बारे में, लेंथ या विड्थ ऑफ व्हीकल के बारे में पूछते हैं। नेक्स्ट है टोपोग्राफी। क्या होता है टोपोग्राफी? जैसे आप किसी रीजन के अंदर जाते हैं तो आप कहते हैं ये तो प्लेन एरिया है। आप किसी रीजन में जाएंगे वहां पे आप बोलेंगे ये तो हिली रीजन है, पहाड़ी क्षेत्र है यहाँ पर, तो, तो आप कैसे बता देते हैं? ये टोपोग्राफी से आप बताते हैं कि कितना हॉरिजॉन्टल चलने पर कितना वर्टिकल चल रहा है, या एक यूनिट वर्टिकल चलेंगे अगर आप, यानी कि वर्टिकल डायरेक्शन में अगर एक यूनिट की बात कर रहे हैं तो कितना हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है। आप पहाड़ पर गए कहीं पर तो आपका दोस्त जो है वो यहाँ पे खड़ा है, आप यहाँ पर खड़े हैं, तो आप क्या बता रहे हैं कि अगर आपके और आपके दोस्त के बीच में वर्टिकल डिस्टेंस जो है वो एक मीटर है तो कितना हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है आपके बीच में। तो ये इसका क्या बता देगा, स्लोप बता सकते हैं इससे हम, या फिर हम ये कह सकते हैं इसकी टोपोग्राफी कैसी है। तो उस रीजन को हम क्या बोल देते हैं, वहां का कंट्री स्लोप बोल देते हैं। वहां पे क्या बोल देते हैं, उसका कंट्री स्लोप, या उस पर्टिकुलर रीजन की अगर हम बात करें तो वो हम उसकी टोपोग्राफी एक्सप्लेन करते हैं। अब ये टोपोग्राफी जो है बहुत बहुत बार थ्रू आउट highway engineering या फिर civil engineering के अंदर ये शब्द यूज होता रहता है, सर्वेइंग के अंदर भी इसका इस्तेमाल करते हैं हम। तो टोपोग्राफी क्या होता है, किसी भी एरिया के लैंड फीचर्स की अगर आप बात करें या वहां का अगर कंट्री का स्लोप आप बताएं, उस जगह का स्लोप आप बताते हैं, तो वो क्या बताता है, आप उसकी टोपोग्राफी बता रहे हैं यहाँ पर। Next important factor that affects the geometric design is the topography. सीधी सी बात है कि आपको प्लेन रीजन में अगर रोड बनानी है तो वो अलग तरीके से डिजाइन की जाएगी, हिली एरिया में बनानी है तो अलग तरीके से, रोलिंग रीजन है तो वहां पे अलग तरीके से। किसको प्लेन बोलते हैं, किसको रोलिंग बोलते हैं, किसको हिली बोलते हैं, इसकी बात करेंगे अभी थोड़ी सी देर के अंदर। तो पहले I hope आपको समझ में आ गया होगा कि टोपोग्राफी हम कैसे एक्सप्रेस कर रहे हैं। It is easier to construct roads with required standards for a plain terrain. Plain region के अंदर वहां पर आसान होगा सड़क बनाना as compare to hilly. It is classified on the basis of general country slope across the road alignment. It is generally expressed as 1 in n और x percent. 1 in n कह लीजिए कि 1 यूनिट वर्टिकल चलना है कितना हॉरिजॉन्टल इनटू 100, या फिर इसे परसेंटेज की टर्म्स में एक्सप्रेस कर देते हैं कि इतना परसेंट वहां पर आपका क्रॉस स्लोप या फिर कंट्री का जो स्लोप है उसकी बात करते हैं यहाँ पर। तो स्लोप की वैल्यू 0 से 10% अगर है, 0 से 10% अगर है, या फिर आप ऐसे कह लीजिए कि अगर आपको वैल्यू, कितना हॉरिजॉन्टल, वन यूनिट वर्टिकल चलने के लिए कितना हॉरिजॉन्टल चलना पड़ेगा। वन इज टू टेन है यहाँ पर, तो इसे हम क्या कह देते हैं, वन इज जीरो से टेन तक अगर ये रेशियो है तो प्लेन कहेंगे हम। टेन टू ट्वेंटी फाइव तो उस जगह को, उस कंट्री के रीजन को रोलिंग बोलेंगे कि यहाँ का टेरेन कैसा है, यहाँ की टोपोग्राफी कैसी है, यहाँ पर रोलिंग है। माउंटेनियस की बात करें तो ट्वेंटी फाइव से सिक्सटी परसेंट, ग्रेटर देन सिक्सटी परसेंट अगर हो, किसकी बात कर रहे हैं, इसकी बात कर रहे हैं, one unit vertical n horizontal, तो one by n into hundred अगर हम कर दें तो ये कितना प्रतिशत है, इसके बारे में बात हो रही है यहाँ पर। तो कितने परसेंटेज है, जीरो से टेन तो प्लेन, टेन टू ट्वेंटी फाइव होता है तो हम कहते हैं रोलिंग है, ट्वेंटी फाइव से सिक्सटी है तो माउंटेनियस है, इससे भी ज्यादा है तो स्टीप है, इससे भी ज्यादा है तो क्या है, बहुत ज्यादा स्टीप है। जैसे रॉक्स में आपको देखने को मिलेगा कि एकदम से सीधी ढलान, या फिर आप अगर माउंट एवरेस्ट की बात करते हैं तो वहां पे ऐसे होता है ना, बचपन में आपने कहानियां पढ़ी होंगी कि हाँ माउंट एवरेस्ट पे गए तो एकदम सीधी जो है बहुत ही स्टीप कोई चट्टान आ गई, उसके ऊपर बात कर रहे हैं। तो ऐसे रीजन जहां पर क्रॉस स्लोप सिक्सटी परसेंट से ज्यादा है तो हम क्या बोल देते हैं, स्टीप है वो। याद रखने वाली टेबल है ये। अब तक अगर हम बात करें तो व्हीकल के डायमेंशंस, वहां से क्वेश्चन बन सकता है, ये तो बहुत ज्यादा जरूरी है। यहाँ से तो क्वेश्चन जो हैं डायरेक्टली इनडायरेक्टली हर तरीके से पूछे जाते हैं, तो आपको ये वैल्यूज याद होनी चाहिए कि प्लेन किसके लिए बोलते हैं, जीरो से टेन परसेंट क्रॉस स्लोप को, टेन से ट्वेंटी फाइव अगर वहां का क्रॉस स्लोप है तो उसे कहेंगे हम रोलिंग, ट्वेंटी फाइव से सिक्सटी कहेंगे माउंटेनियस, ग्रेटर देन सिक्सटी को बोलते हैं कि स्टीप है ये। आप रोड पे क्या क्या चीजें देखते हैं, आप रोड के ऊपर एक साइकिल भी देखेंगे, आप रोड के ऊपर एक कार भी देखेंगे, आप रोड के ऊपर एक ट्रक या फिर बस जो है वो भी आप देखेंगे, आप रोड के ऊपर जो है बुलक कार्ट कह लीजिए या फिर आप ये कह लीजिए कि बैलगाड़ी जो है वो भी आपको देखने को मिलेगी। तो अलग-अलग टाइप के आपके पास वहां पर व्हीकल्स मौजूद हैं। और स्पेसिफिकली अगर बात करें इंडिया की, तो इंडिया के अंदर जो है बहुत ज़्यादा हमें पता है कि इनक्रेडिबल इंडिया है हमारा, हर टाइप की हर वैरायटी है हमारे पास। तो बुलेट कार्ट से लेके आपको फरारी तक देखने को मिलेगी यहाँ पे। तो अब किसे व्हीकल माने, कैसे व्हीकल को काउंट करें। अब वहां पर अगर साइकिल जा रही है या कोई बाइक जा रही है तो उसे क्या माने, एक व्हीकल माने, आधा व्हीकल माने, कितना माने, कैसे माने। अगर आप काउंट करते हैं, क्योंकि देखो हमें पता होना चाहिए कि किस एरिया के अंदर हमें रोड कंस्ट्रक्ट करनी है, highway बनाना है। highway अगर बनाना है तो उस पर सबसे पहले ये तो बताओ कि कितने लोग हैं इसको यूज करने वाले, और जितने ड्यूरेशन के लिए बना रहे हैं, लेट से दस साल के लिए अगर आप बना रहे हैं तो उन दस सालों तक जब तक वो ड्यूरेशन खत्म होगा तब तक कितने लोग जो हैं वो हो जाएंगे यूज करने वाले। तो बिल्कुल एंड पीरियड तक डिजाइन लाइफ जितनी होती है उसकी, उस डिजाइन लाइफ के एंड तक वो सर्व कर पाए प्रॉपरली उतने व्हीकल को।
उनके लिए डिजाइन करेंगे, यानी कि ट्रैफिक पता करेंगे कि तब तक कितना ट्रैफिक हो जाएगा। अब ट्रैफिक को काउंट कैसे किया जाए, ट्रैफिक को काउंट करने के लिए हम क्या करते हैं, पैसेंजर कार यूनिट की टर्म में हम काउंट करते हैं, क्योंकि एक साइकिल और कार एक बात तो नहीं है, या फिर एक कार और ट्रक एक बात तो नहीं है, या फिर ट्रक और बुलक कार्ट जो है वो एक बात तो नहीं है। अगर रोड के ऊपर साइकिल चल रही है तो वो साइकिल इतनी रुकावट पैदा नहीं करेगी बाकी व्हीकल्स के लिए जितना कि एक कार कर सकती है। जितना कार करेगी उससे ज़्यादा एक ट्रक कर सकता है। अगर ट्रक की बात करें तो ट्रक फिर भी थोड़ा सा स्पीड के अंदर चलेगा as compare to bullock bullock cart, या फिर अगर बैलगाड़ी की बात करें तो डायमेंशंस भले ही कम हो इसके ट्रक से, लेकिन ये अगर रोड के ऊपर चल रही है तो आप खुद इमेजिन कर लीजिए कि वहां पर कंजेशन क्रिएट करवा देगा। आप गूगल मैप्स यूज करते हैं तो गूगल मैप्स में वो बोलते हैं, जो आपके आर्टिफिशियल असिस्टेंट होते हैं वो क्या कहती है कि there is congestion ahead. Congestion का मतलब आगे जो है जाम लगा हुआ है या फिर काफ़ी सारे व्हीकल एक जगह इकट्ठा हो रखे हैं, धीरे धीरे बहुत धीरे स्पीड से चल रहे हैं। तो कंजेशन कौन कितना क्रिएट करता है इसके अकॉर्डिंग हम बताते हैं कि इसे हम क्या बोलें, कितनी यूनिट माने। तो इसे डिफाइन करते हैं हम पैसेंजर कार यूनिट से, इसे हम डिफाइन कर देते हैं पीसीयू से, कि सबको पीसीयू की टर्म में काउंट कर लो। एक जनरल हमने यूनिट बना ली कि हाँ एक जो है नॉर्मल अगर कार को हम बोल रहे हैं कि ये वन पीसीयू के बराबर है, तो फिर साइकिल को कितना पीसीयू मान लें, ट्रक को कितना पीसीयू मान लें। तो हमने कन्वर्ट कर दिया पैसेंजर कार यूनिट्स की टर्म में, हमने कन्वर्ट कर दिया कि जैसे अगर आपके पास साइकिल है, मोटरसाइकिल है या स्कूटर है, तो इसे हम हाफ पीसीयू के बराबर मानेंगे, हाफ पीसीयू, या आप ऐसे कह लीजिए एक स्टैंडर्ड व्हीकल मान लिया हमने, जिसे हम कह रहे हैं वन पैसेंजर कार यूनिट है, यहाँ पर वन पैसेंजर कार यूनिट या फिर पीसीयू हम यहाँ पर कह देते हैं इसको। तो पीसीयू की टर्म्स में बात करें तो पीसीयू अगर साइकिल है, मोटरसाइकिल है, इनको हाफ पीसीयू से डिनोट कर लेते हैं। कार्स, ऑटो रिक्शा की अगर हम बात करें, हाँ जी, कार्स, वैन, ऑटो रिक्शा की अगर हम बात करें तो ये आपका वन पीसीयू के बराबर। साइकिल रिक्शा है, अब आप ये देखिए कार से तो साइज उसका छोटा ही होता है, लेकिन कंजेशन ज्यादा क्रिएट करवा देता है। अगर रोड के ऊपर साइकिल, अगर आप बात करें साइकिल रिक्शा चल रहा है तो वो क्या करेगा, कंजेशन ज्यादा क्रिएट करवा देगा। तो इसके लिए हम इसे 1.5 देखते हैं। आप अगर हाईवेज पे जाते हैं, नेशनल हाईवेज पे जाते हैं, तो बहुत जगह आपको वहां पर सिंबल देखने को मिलेगा कि इसके ऊपर जो है बाइक्स अलाउड नहीं है, या फिर जो है वहां पर अगर देखेंगे आप वहां पर ऑटो रिक्शा अलाउड नहीं है। तो ठीक है चलते हैं व्हीकल्स, लेकिन अगर अलाउड नहीं है इसका मतलब क्या है कि as per the design speed of that particular highway और एक्सप्रेस वे, वो उसकी स्पीड नहीं है, बाइक की या फिर ऑटो रिक्शा की उतनी स्पीड नहीं है।
तो वो क्या करवाएंगे, कंजेशन क्रिएट करवाएंगे, एक्सीडेंट्स की प्रोबेबिलिटी क्रिएट करवा देंगे, इसके लिए वो अलाउड नहीं है यहाँ पर। तो कंजेशन के हिसाब से अगर हम देखें तो हमने ये पैसेंजर कार यूनिट्स पीसीयू की टर्म्स में इनको एक्सप्रेस किया हुआ है। ट्रक्स की बात करें या बस की बात करें तो 3। अब पीसीयू फॉर बुलक कार्ट आप देख लीजिए, बुलक कार्ट बैलगाड़ी, साइज इसका इतना बड़ा नहीं है जितना ट्रक या बस का होता है, लेकिन ये रुकावट पैदा कर देता है। इसी के हिसाब से इसे 6 पैसेंजर कार यूनिट के बराबर हम कंसीडर करते हैं। तो ट्रैफिक कैपेसिटी क्या है? अब ट्रैफिक कैपेसिटी की अगर हम बात करेंगे तो कितने व्हीकल एक घंटे में वहां से पास करेंगे, तो कितने व्हीकल्स जो हैं या फिर वॉल्यूम की बात करते हैं हम यहाँ पर, कितने व्हीकल्स पर आवर जो हैं पास कर रहे हैं किसी पर्टिकुलर पॉइंट से। आप एक पॉइंट पे खड़े हो गए तो इससे आप बता रहे हैं कि ट्रैफिक कैपेसिटी कितनी कैपेसिटी के लिए हमें highway design करना है, इसके बारे में बात करते हैं। अब ट्रैफिक कैपेसिटी कैसे पता की जाए? ट्रैफिक कैपेसिटी की अगर हम बात करेंगे तो आपको पूरे एक साल का डेटा लेना है। आपको क्या करना है, अब एक सिंपल सी चीज समझने की कोशिश करना। आपको क्या करना है, 365 डेज आपके पास है, 365 डेज का आपको डेटा ले लेना है। अब इस डेटा में आपने क्या किया, आपने पता किया कि किसी एक पर्टिकुलर जगह पर आप खड़े हो गए, उस जगह से एक दिन में कितने व्हीकल पास हो रहे हैं। अब मैं थाउजेंड्स में एक्सप्रेस कर रहा हूं फॉर एग्जांपल, ठीक है, जस्ट समझने के लिए हम बता रहे हैं यहाँ पर। तो आपने कहा कि ज्यादा से ज्यादा सुबह 8 बजे या फिर शाम को 5 बजे जो है उस जगह से एक घंटे में 2000 व्हीकल जो है वो पास हुए। फिर उसके बाद ये आपने टाइम दे दिया कि हाँ, और पूरे साल के डेटा की बात कर रहे हैं तो पूरे साल के अंदर let us से 1 अप्रैल को सबसे ज्यादा व्हीकल्स जो हैं वो देखने को मिले, और आपने यहां पर मेंशन कर दिया कि 1 अप्रैल 2021 को सुबह 9 बजे सबसे ज्यादा ट्रैफिक देखने को मिला, 2000 व्हीकल्स पर आवर पास हुए यहां से, किसी पर्टिकुलर एक जगह पे आप खड़े हो गए। फिर उसके बाद आपने देखा कि आगे उसके बाद मान लीजिए फिफ्टींथ मई को, फिफ्टींथ मई को उसके बाद 1900, ऐसे इस तरीके से आपने पूरा उनको अरेंज कर लिया। सिर्फ पहले ये 2000, फिर उसके बाद 1900, फिर उसके बाद एंड सो ऑन, ऐसे आपने इनको सीक्वेंस से अरेंज कर लिया, या फिर ये कह लीजिए आपने इनको क्या दे दिया, एक तरीके से रैंक प्रोवाइड कर दी कि ये सबसे ज्यादा व्हीकल इस दिन, फिर सेकंड नंबर पे इस दिन, फिर थर्ड नंबर पे इस दिन, फिर फोर्थ नंबर पे इस दिन, ऐसे ऐसे करके जो मैक्सिमम से मैक्सिमम ट्रैफिक किसी पर्टिकुलर पॉइंट से जो पास हुआ वो आपने मेंशन किया, फिर उससे थोड़ा कम, फिर उससे थोड़ा कम, ऐसे करते करते हम चलते गए। तो जो 30वें नंबर पे जो था, थर्टीएथ नंबर पे जो था, 365 दिन का आपने डेटा कलेक्ट किया, या फिर आप ऐसे कह लीजिए कि 365 दिन के हर 24 घंटे जो थे उनका सारा डेटा आपके पास है। तो 365 इंटू ट्वेंटी फोर आवर्स का डेटा आपके पास है। उनमें से आपने वो 30 वैल्यूज निकाली, वो 30 वैल्यूज निकाली जो सबसे ज्यादा थी, सबसे मैक्सिमम थी, जो हमने फॉर एग्जांपल कह दिया कि 1 अप्रैल 2021 को 9 एम पे सबसे ज्यादा ट्रैफिक था, फिर सेकंड रैंक पे जो था वो इतना था, इस डेट को था, जो भी था, तो हमने उनको अरेंज कर लिया।
डिक्रीजिंग ऑर्डर में कि सबसे ज्यादा ट्रैफिक, फिर उसके बाद कम, फिर उसके बाद कम, ऐसे ऐसे करके जो 30वें नंबर की वैल्यू होगी, लेट अस से थर्टीएथ नंबर वाली जो वैल्यू है वो है 1500 व्हीकल्स पर आवर, तो हम कहेंगे कि इसके अकॉर्डिंग डिजाइन करेंगे। हमने मैक्सिमम के अकॉर्डिंग डिजाइन क्यों नहीं किया? क्योंकि बहुत ज्यादा अनइकोनॉमिक हो जाएगा वो। हम 30वें नंबर वाली वैल्यू के लिए डिजाइन करते हैं। आप क्या करो, 365 दिन का डेटा कलेक्ट करो। 365 के अंदर भी कितने आ जाएंगे, 365 डेज हैं अगर आपके पास, और हर दिन के अंदर 24 घंटे होते हैं, तो आपने इतने आवर्स का 365 डेज में 24 आवर्स, हर 24 आवर्स का डेटा आपके पास है। इसमें से जो मैक्सिमम वाली वैल्यूज थी उनको उठाया आपने, टॉप 30 वैल्यूज को उठाया, और उन टॉप 30 में से जो थर्टीएथ वाली वैल्यू थी, 30वें नंबर पे जो 30वें रैंक पे जो वैल्यू थी वो आपने कंसीडर की। इसको मान के हम highway को डिजाइन करेंगे। अब इसको मान के डिजाइन करने का कारण क्या? इसको मान के डिजाइन करने का कारण यह है कि एक साल में ऐसे 29 आवर्स ही तो आएंगे। ये हम क्या पढ़ रहे हैं कि कितने व्हीकल पर आवर पास हुए, तो एक साल में ऐसे 29 आवर्स ही तो आएंगे जब जिस वैल्यू के लिए डिजाइन कर दिया हमने उससे ज्यादा ट्रैफिक होगा। एक साल में ऐसे 29 आवर्स ही तो आएंगे, 29, 29 घंटे ही तो ऐसे होंगे एक साल में जब जिस वैल्यू के लिए हम इसके लिए डिजाइन कर रहे हैं कि इतना ट्रैफिक अगर आ जाए तो हमारा highway जो है उसको एकोमोडेट कर ले, तो एक साल में 29 आवर्स, 29 घंटे ही तो ऐसे होंगे जब ट्रैफिक जो है ज्यादा होगा हमारे डिजाइन वाली वैल्यू से। तो आप एक बात बताएं कि 29 आवर्स आउट ऑफ 365 इंटू 24 आवर्स, तो कंजेशन की प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी ऑफ कंजेशन या चांसेस ऑफ कंजेशन कितने होंगे, कितने परसेंट चांसेस हैं? तो एक साल में 29 आवर्स टाइम, 29 आवर के लिए 365 दिन में से अगर 29 घंटे जाम लग भी गया तो क्या दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक दिन तो चल सकता है, इतना तो मैनेज किया जा सकता है। क्योंकि अगर हम बिल्कुल टॉप वाले के लिए डिजाइन कर देंगे तो बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट आएगा, बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा खर्चा पड़ जाएगा, इसके लिए हम इतने के लिए डिजाइन करते हैं। तो 365 इतना तो हम एडजस्ट कर लेते हैं, 365 में से 29 आवर्स चल जाएगा। इस वैल्यू को एक बार सॉल्व करके बताएं कि ये वैल्यू कितनी आ रही है आपके पास। इससे रिलेटेड ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो पहला सिंपल क्वेश्चन तो ये पूछता है कि हम कौन से वॉल्यूम के लिए डिजाइन करते हैं। तो हम 30वें नंबर की जो वैल्यू होती है, एक साल का डेटा उठाते हैं हर एक घंटे का, उसमें से जो 30वें नंबर पे जो वैल्यू होती है, टॉप 30 में से जो 30वें नंबर वाली वैल्यू है उसके अकॉर्डिंग डिजाइन करते हैं। पहले वाली के अकॉर्डिंग क्यों नहीं किया? क्योंकि अनइकोनॉमिक हो जाएगा, अननेसेसरी बहुत ज्यादा खर्चा पड़ जाएगा, क्योंकि एक साल में एक बार ही तो इतने व्हीकल आएंगे। और अगर हम बात करें एक साल में 29 आवर्स या 29 टाइम्स ये तो इतने व्हीकल आएंगे जो हमने डिजाइन कर दिया उससे ज्यादा है वो, तो इतना मैनेज हो जाएगा।
पॉइंट थ्री थ्री, तो ये आपके पास आ जाएगा 0.33। दूसरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ese में ये पूछा है कि कंजेशन होने के चांसेस कितने हैं, तो 29 आवर्स होंगे आउट ऑफ 365 दिन होते हैं और उसमें से 24 घंटे, तो इतने टोटल आवर्स में से सिर्फ इतने आवर्स ही तो होंगे जब कंजेशन होने की चांसेस हैं, गुंजाइश है वहां पर। चलो नेक्स्ट, तो इसे हम कहते हैं थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम। इसे हम क्या कहते हैं? थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम। अब आता है आपके पास एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक। क्या आता है? Annual average daily traffic. पूरे साल का डेटा लो और फिर उसका एवरेज ले लो, total yearly traffic upon 365 days. तो आप क्या कह देंगे, ये एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक है। पूरे साल के डेटा के अकॉर्डिंग आपने एक दिन का एवरेज बताया, पूरे साल में कितने व्हीकल्स जा रहे हैं, total yearly traffic divided by 365। तो एनुअल पूरे साल के डेटा के अकॉर्डिंग एवरेज ले रहे हैं डेली बेसिस के ऊपर, तो एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक ये हम ए ए डी टी से एक्सप्रेस करते हैं। Generally the design capacity is taken as thirtieth highest hourly volume. 30वें नंबर की जो वैल्यू होती है, टॉप 30 में से जो 30वें नंबर की वैल्यू होती है उसके अकॉर्डिंग डिजाइन करते हैं। For Indian conditions thirtieth highest hourly volume comes around 8 to 10% of average annual average daily traffic. एक दिन का जो 365 दिन के हिसाब से जो एवरेज आता है उसका 8 से 10% होता है ये आवरली वॉल्यूम, एक घंटे का वॉल्यूम। जो थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम हम मानते हैं वो किसके लिए डिजाइन करते हैं हम कि एक दिन में जितना ट्रैफिक आ रहा है उसका 8 से 10% उस पर्टिकुलर एक आवर के अकॉर्डिंग हम डिजाइन कर देते हैं। ये आपसे यहाँ पर बोल रहा है। पूरे साल के डेटा, डेटा लो, 365 से डिवाइड करो, तो यानी कि एक दिन पर एट एन एवरेज कितना ट्रैफिक आ रहा है उसका 8 से 10% जो है वो आवरली वाला, ये थर्टीएथ वाली वैल्यू लगभग इसके आसपास आती है, 8 से 10% के बराबर आती है। अब इसी को अगर हम देखें कि generally design capacity is taken as thirtieth highest hourly volume only for 29 hours in a year the traffic volume exceeds the designed hourly volume. Therefore, percentage of time the designer willingly tolerate congestion. हम मन से, विलिंगली मतलब अपनी इच्छा से, विल से, अपनी विल से, अपनी इच्छा से हम क्या कर रहे हैं, टॉलरेट कर रहे हैं, कंजेशन को क्रिएट, टॉलरेट कर रहे हैं कि चल जाएगा 29 आवर्स एक साल में चल सकता है। तो वो आपके पास है 0.33 कि कितना परसेंट टाइम ऐसा है जब हम एडजस्ट कर रहे हैं कि सह लेंगे थोड़ा। डिजाइन स्पीड की अगर हम बात करें तो डिजाइन स्पीड के अंदर आपके पास आता है, डिजाइन स्पीड के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो वो स्पीड जिस पर 98%, 98% व्हीकल उस स्पीड पर या उससे कम पर चल रहे हैं, तो उस स्पीड को हम क्या बोलते हैं, डिजाइन स्पीड कह देते हैं। तो डिजाइन स्पीड कौन सी स्पीड है, इट इज अ स्पीड जिसके ऊपर हम 98% या उससे कम व्हीकल, और 98% जिस स्पीड पर, 98% व्हीकल जिस स्पीड पर या जिससे कम पर चल रहे हैं उसे हम कह देते हैं डिजाइन स्पीड कह देते हैं। इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू से तो आईआरसी ने जो लिमिट किया है वो टोपोग्राफी के अकॉर्डिंग भी डिजाइन स्पीड जो है वो स्पेसिफाई कर रही रखी है कि कितनी स्पीड होनी चाहिए। तो it is decided theoretically as 98th percentile speed, that is the speed at और below which 98% of vehicle are moving. अब एक टर्म और यूज होती है रूलिंग स्पीड। ये क्या होती है? रूलिंग स्पीड की स्पीड की अगर हम बात करें तो रूलिंग स्पीड जो है वो मैक्सिमम डिजाइन सेफ स्पीड कितनी हो सकती है, डिजाइन के एस्पेक्ट से मैक्सिमम से मैक्सिमम कितना सेफ रह सकता है, वो वाली स्पीड जो होती है वो क्या कहते हैं, रूलिंग स्पीड हम उसे बोल देते हैं। रूलिंग शब्द जो है वो आप कह लीजिए एक तरह से बाउंड्री वाली टर्म है कि सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से ज्यादा से ज्यादा कितना हो सकती है कोई चीज, कम से कम कितनी हो सकती है कोई चीज, सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें तो रूलिंग शब्द का हम यूज कर सकते हैं। Ruling speed should be the guiding criteria. However, minimum speed can be adopted in localized section where cost consideration does not permit ruling speed. कहना क्या चाह रहे हैं यहां पर? कहना ये चाह रहे हैं कि सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से ज्यादा से ज्यादा कोई व्हीकल कितनी स्पीड पे चल सकता है उसके लिए डिजाइन करो। क्या कह रहे हैं हम? सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई व्हीकल ज्यादा से ज्यादा कितनी स्पीड पर चल सकता है आप उसके लिए highway design करो। हर कोई नहीं चलेगा, ठीक है बात, लेकिन आप डिजाइन कर रहे हैं तो एकदम परफेक्शन के साथ डिजाइन करें। क्या पता कोई व्हीकल बहुत तेज चले और वो कितना तेज चल रहा है, मैक्सिमम से मैक्सिमम जितना सेफ है चलना उतनी स्पीड के ऊपर चल रहा है, यानी कि रूलिंग स्पीड पे चल रहा है, तो आप डिजाइन करो उस स्पीड के लिए। लेकिन हमेशा ऐसा पॉसिबल नहीं होता है टेरेन के अकॉर्डिंग, टोपोग्राफी के अकॉर्डिंग कि उसके लिए अकॉर्डिंग हम डिजाइन कर पाए। लेकिन कोशिश ये की जानी चाहिए कि रूलिंग स्पीड के अकॉर्डिंग हम डिजाइन करें। लेकिन अगर ऐसा नहीं हो पाता है, जैसे कि शार्प टर्न्स के केस में हम बात करेंगे, आगे पढ़ेंगे सुपर एलिवेशन, तो वहां पर मैक्सिमम स्पीड स्पेसिफाई कर देंगे कि इससे ज्यादा नहीं करना। तो अगर रूलिंग स्पीड के अकॉर्डिंग कोशिश करेंगे कि डिजाइन करें लेकिन नहीं कर पाते, तो एक मिनिमम स्पीड हम बता देंगे कि इतनी स्पीड तक करना है आपको, यहां तक के लिए डिजाइन कर दीजिए। ये डिजाइन स्पीड के बारे में बात है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्या पूछा जाता है? ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि highway design कर रहे हैं आप, highway के Geometric Design के अंदर जो स्पीड कंसीडर करते हैं, highway के Geometric Design के अंदर जो स्पीड कंसीडर करते हैं वो हम कौन सी स्पीड कंसीडर करते हैं? 98th परसेंटाइल स्पीड कंसीडर करते हैं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंफ्यूज करेगा आपको। क्या कंफ्यूज करेगा वो आपको अगर पूछे, शब्द का यूज करे Geometric Design का, अगर वो वर्ड यूज करे कि Geometric Design के अंदर हम कौन सी स्पीड का इस्तेमाल करते हैं, तो हम 98th परसेंटाइल स्पीड का यूज करते हैं। कौन सी स्पीड का यूज करते हैं?
नाइनटी एट्थ परसेंटाइल वाली स्पीड, वो स्पीड जिसपे 98% व्हीकल्स, वो स्पीड जिसके ऊपर 98% व्हीकल चल रहे हैं या फिर उससे कम स्पीड पे चल रहे हैं, वो 98 परसेंटाइल स्पीड हो गए। Geometric Design शब्द यूज होगा तो 98 होगा। अगर सेफ स्पीड की बात करें, अगर वो सेफ की, सेफ स्पीड की बात कर रहे हैं या सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से स्पीड की बात कर रहे हैं, तो यहां पर हम यूज करते हैं eighty fifth percentile speed, eighty fifth, ये ट्रैफिक इंजीनियरिंग में दोबारा भी आएगा। तो एटी फिफ्थ परसेंटाइल स्पीड की बात करते हैं, यानी कि वो स्पीड जिसके ऊपर या जिससे नीचे 85% व्हीकल मूव कर रहे हैं, तो आप उसे कहते हैं एटी फिफ्थ परसेंटाइल वाली स्पीड है ये। अगर किसी व्हीकल की स्पीड जो है इस एटी फिफ्थ परसेंटाइल स्पीड से ज्यादा है, अगर किसी व्हीकल की स्पीड इस एटी फिफ्थ परसेंटाइल स्पीड से ज्यादा है, तो आप क्या कहेंगे कि वो तेज चला रहा है, वो क्या कर रहा है, वो फास्ट मूविंग व्हीकल है। आप उसे क्या नाम दे देंगे, ये फास्ट मूविंग व्हीकल है। फिर एक टर्म और यूज होती है जिसे हम कहते हैं फिफ्टींथ परसेंटाइल स्पीड। पंद्रह परसेंट व्हीकल जिस स्पीड पर या जिससे कम पे चल रहे हैं हम उसे कह देते हैं फिफ्टींथ परसेंटाइल स्पीड। तो हम ये बोलेंगे कि इस स्पीड से धीरे अगर जो चल रहा है वो स्लो मूविंग व्हीकल है। फिर उसको आप क्या बोलते हो कि अंकल गाड़ी क्यों ली आपने, बैलगाड़ी ले लो, क्यों रोड पर आप इतना ऐसे ही मतलब मेहनत कर रहे हैं, गाड़ी की ईएमआई भी भर रहे होंगे। ऐसा मजाक में बोल देते हैं अक्सर कि जो बहुत ही ज़्यादा धीरे चल रहे होते हैं, कि जितना मतलब स्पीड होनी चाहिए एक एवरेज उससे भी बहुत कम चल रहे हैं अगर हम, तो हम क्या बोल देते हैं ये स्लो मूविंग व्हीकल है। तो उसको स्लो मूविंग व्हीकल कब बोलेंगे कि फिफ्टींथ परसेंटाइल स्पीड से भी कम अगर वो चले तो हम क्या बोल देते हैं, स्लो मूविंग व्हीकल है। एटी फिफ्थ वाली जो स्पीड है, एटी फिफ्थ परसेंटाइल वाली जो स्पीड है, यानी कि जिस स्पीड के ऊपर या जिससे कम पर 85% व्हीकल जो है वो चल रहे हैं, तो हम उसे बोल देते हैं कि वो एटी फिफ्थ परसेंटाइल स्पीड। इससे तेज अगर जो चला रहा है, इस स्पीड से तेज जो चला रहा है उसे बोलते हैं ये तो तेज चला रहा है, ये फास्ट मूविंग व्हीकल है यहाँ पर। ठीक है, तो डिजाइन स्पीड के बारे में ये ये इंपॉर्टेंट बातें। और डिजाइन स्पीड के बारे में ऑब्जेक्टिव में क्या क्वेश्चन पूछा गया, एक्सप्रेस वे के लिए अगर हम बात करें तो एक्सप्रेस वे के लिए मिनिमम के लिए कितने के लिए कम से कम आपको डिजाइन करना ही है। अब यहां पर यह नहीं है कि कितने पे आपको कम से कम गाड़ी चलानी है, इसका मतलब यह है कि हम डिजाइन कर रहे हैं तो हम क्या मान के चलेंगे, हम ये मान के चलेंगे कि आप में से कोई होनहार भावी युवा जो है आगे, वो अगर इतनी तेज गाड़ी चलाए तो हमारा highway उसकी सेफ्टी इंश्योर करे। इसके लिए कम से कम इतने के लिए डिजाइन कर लो आप। अगर आप बात करें ruling speed maximum safe, maximum से मैक्सिमम सेफ की अगर आप बात करें तो एक्सप्रेसवे 120 किलोमीटर पर आवर के लिए डिजाइन करेंगे। नेशनल highway, स्टेट highway जो है 100 किलोमीटर पर आवर पर। अलग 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 प्रोजेक्ट आते हैं, विद टाइम टू टाइम ये रिविजन्स होते हैं कि हम एक ऐसा highway लेके आ रहे हैं, कोई नया प्रोजेक्ट आ रहा है जिसके अंदर स्पीड जो है वो इतने तक रहेगी, इतने लेन का highway होगा, उस पर ये ये फैसिलिटीज़ होंगी, तो ये चेंज भी हो जाते हैं data depending upon some new project, तो वो और कितनी फैसिलिटी प्रोवाइड करने हैं। लेकिन आपको जो याद रखने हैं एक्सप्रेस वे के लिए 120 किलोमीटर पर आवर, नेशनल या फिर स्टेट highway की बात करें तो 100 किलोमीटर पर आवर, ये मैक्सिमम सेफ वाली स्पीड है। और कम से कम कितने के लिए डिजाइन करें आप, 100 किलोमीटर पर आवर या 80 किलोमीटर पर आवर के लिए आप डिजाइन कर दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट, अभी, अभी सिर्फ Geometric Design पढ़ रहे हैं, तो Geometric Design में अभी सिर्फ बात कर रहे हैं नाइन्टी एट्थ परसेंटाइल स्पीड की। आगे जाके जब हम ट्रैफिक की बात करेंगे तब वहां फिर से पढ़ेंगे, वहां पे एटी फिफ्थ परसेंटाइल स्पीड फिफ्टींथ वाली उनकी फिर से बात करेंगे। अभी मैंने जस्ट आपको बता दिया कि कोई आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ, अ, पढ़ लें अगर इन, इन बिटवीन वो चैप्टर आने से पहले, तो आप कंफ्यूज ना हो। तो Geometric Design में बात करेंगे नाइन्टी एट्थ परसेंटाइल स्पीड की, बाकी एटी फिफ्थ और फिफ्टींथ वालों में फिर से आएंगे हम। फ्रिक्शन की बात करते हैं। अब फ्रिक्शन दो तरीके से लग सकता है, जैसा कि मैंने आपको बताया। पहला तरीका क्या हो सकता है कि आप लेंथ के अलोंग चल रहे थे रोड के ऊपर, आप कैसे चल रहे थे, ये आपकी रोड थी, इस रोड पे आप जा रहे थे, इस रोड पे आप इस डायरेक्शन में चल रहे थे, ब्रेक्स अप्लाई आपने करने शुरू कर दिए। तो जैसे ही आपने ब्रेक अप्लाई करने शुरू किए, आप कौन सी डायरेक्शन में मूव कर रहे थे, लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन में। आप इस डायरेक्शन में जा रहे थे, लेंथ की डायरेक्शन में जा रहे थे, ब्रेक्स अप्लाई हुए तो फ्रिक्शन पीछे की डायरेक्शन में एक्ट करना शुरू हुआ, या फिर आप ऐसे कह लीजिए आपके व्हील्स की मूवमेंट जो है वो कम होनी शुरू हो गई टायर्स के बीच में, और जो आपका रोड का सरफेस है इनके बीच में फ्रिक्शन डेवलप हुआ और व्हीकल की स्पीड कम हो गई। तो लेंथ की डायरेक्शन में जो फ्रिक्शन लग रहा है इसे हम कौन सा फ्रिक्शन बोलते हैं, लॉन्गिट्यूडिनल फ्रिक्शन बोलते हैं। इसे कौन सा फ्रिक्शन बोलते हैं, लॉन्गिट्यूडिनल फ्रिक्शन बोलते हैं। अगर आप कर्व पे जा रहे हैं, अगर आप टर्न पे जा रहे हैं, तो आपका व्हीकल अब टॉप व्यू से देख रहे हैं, ऊपर से देख रहे हैं इस व्हीकल को, टॉप व्यू से देख रहे हैं, तो व्हीकल इस तरीके से था, इस डायरेक्शन में था, इसके ऊपर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगी, इसके ऊपर क्या लगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगी, जिसे M V square by R से डिनोट करते हैं। इसका मास, वेलोसिटी और ये कर्व जो है इसकी रेडियस कितनी है जिसपे ये मूव कर रहा है। तो अब इस डायरेक्शन में ये व्हीकल जाने की कोशिश करेगा, ऐसे साइडवेज डायरेक्शन में स्किड होगा ये व्हीकल। तो जब साइडवेज जा रहा है तब उस वक्त जो इसके ऊपर ऐसे फ्रिक्शन लगेगा, यहाँ पर ये वाला फ्रिक्शन कौन सा होता है, ये वाला फ्रिक्शन होता है लेटरल फ्रिक्शन। तो लेटरल फ्रिक्शन कब लगता है, लेटरल फ्रिक्शन जब कर्व पे आप होते हैं तब लगता है। लॉन्गिट्यूडिनल जब स्ट्रेट जा रहे थे और ब्रेक अप्लाई कर देते हैं तो ब्रेकिंग के वक्त जो है वो यहां पर लगेगा, जब आप ब्रेक्स अप्लाई कर देंगे, B R A K E, braking का एक्शन होगा जब, तो उस वक्त क्या होगा, बी आर ई ए के हो जाता है टूट जाना, बी आर ए के हो जाता है क्या, ब्रेक अप्लाई करना, जो आप रिटार्डेशन का प्रोसेस कर रहे हैं। तो ये लॉन्गिट्यूडिनल, ये लेटरल। अब लॉन्गिट्यूडिनल फ्रिक्शन की अगर हम बात करें तो लॉन्गिट्यूडिनल फ्रिक्शन की वैल्यू आईआरसी आपको क्या रिकमेंड करता है, ये वैल्यू रहती है किससे किसके बीच में, 0.35 से 0.40 के बीच में रहती है। अगर लेटरल फ्रिक्शन की बात करें तो ये हम 0.15 याद करते हैं। तो दोनों में आपको समझ में आना चाहिए। जब भी ब्रेकिंग की बात करेंगे, जब भी हम स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस की बात करेंगे, सेफ स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस कि व्हीकल कितनी देर में रुक जाएगा ब्रेक अप्लाई करने पर, तो ये इन सब की बातें होंगी, तो ये वाला फ्रिक्शन काम में आएगा। अगर हम बात कर रहे हैं सुपर एलिवेशन की कि इस रोड को बाहर के सरफेस से कितना उठाएं, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की बातें हो रही है वहां पर, तो लेटरल फ्रिक्शन जो है ये यूज में आएगा। तो लॉन्गिट्यूडिनल फ्रिक्शन जो है एफ की वैल्यू उसे हम यूज करते हैं 0.35 से 0.40। लेटरल की अगर हम बात करें तो लेटरल इस्तेमाल होता है 0.15। अगर फ्रिक्शन की कमी होगी तो क्या होगा, लैक ऑफ फ्रिक्शन। अब लैक ऑफ फ्रिक्शन के अंदर अगर आप बात करें क्या होगा, आपने इमेजिन करिए, एक सिचुएशन इमेजिन करें आप, जब आप व्हीकल को चला रहे हैं बहुत तेज स्पीड से, ठीक है, और फिर आपने ब्रेक्स अप्लाई करने शुरू कर दिए। ब्रेक अप्लाई करने के बाद आप अपने व्हीकल का, लेट से आपके पास क्या है, एक बहुत ही अच्छी सुपर बाइक है, ये आपकी सुपर बाइक हो गई। अब इस सुपर बाइक को अगर आप देख रहे हैं, आपने तेज चलते चलते एकदम से ब्रेक अप्लाई कर दिए, और ब्रेक अप्लाई करने पर आपकी गाड़ी के ये जो स्पोक्स हैं, स्पोक मतलब जो अंदर आपको वायर्स दिखती हैं, या ये जो आपको यहाँ पर आजकल एलॉय आने लग गए, तो ये जो स्पोक बोलते हैं इसे आप, इसको मूवमेंट फ्रीज हो गया इसका। जैसे ब्रेक अप्लाई किया आपने तो ब्रेक अप्लाई करते ये क्या हो गया, मूवमेंट इसका रुक गया, ये मूव करना रुक गया। लेकिन अभी भी इसके पास इनर्शिया है। नाइन्थ टेंथ क्लास में पढ़ते थे फिजिक्स में कि अगर कोई बॉडी मूव कर रही है तो उसके पास इनर्शिया तो होता ही है। आपने व्हीकल की मूवमेंट, जो व्हील की मूवमेंट थी वो रोक दी, लेकिन अभी भी ये लेटरल डायरेक्शन में चलता जाएगा, टायर घिसता चला जाएगा। तो इसे आप क्या बोलते हैं कि ये क्या हो रहा है, स्किड हो रहा है। इसे हम क्या बोलते हैं, स्किड हो रहा है। स्किड करने में क्या दिक्कत होती है, आपने अक्सर देखा होगा कि आप जब भी रोड पे जा रहे थे और एकदम से कभी ब्रेक अप्लाई कर देते हैं तो बैलेंस बिगड़ जाता है। बाइक होती है या फिर साइकिल है, कुछ भी आपके पास, तो वो क्या हो जाता है, स्किड हो जाता है। स्किड होने के कारण अब व्हील की मूवमेंट तो रुक गई, व्हील की मूवमेंट रुक चुकी है, अब आपका व्हीकल घिसता जा रहा है ऐसे, तो इसे हम क्या बोलते हैं, वो स्किड होना बोलते हैं उसको हम। अब उस केस में आप व्हीकल को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, क्योंकि कंट्रोल हम कर, कब कर पाते हैं, जब व्हील रोटेट कर रहा होता है ना, तभी तो हम उसको स्टीयर कर पाते हैं, उसके स्टीयरिंग को तभी कंट्रोल कर पाते हैं हम अच्छे से, जब व्हील का मूवमेंट अच्छा हो रहा हो। आप खड़ी गाड़ी का स्टीयरिंग घुमा के देखें, नहीं घुमा पाएंगे आप, ठीक है, वो बात अलग है आजकल पावर स्टीयरिंग आ गए, लेकिन अगर पुराने में भी बात करें तो भी आप मुश्किल होता है मूव करना एज कंपेयर टू जब व्हील मूव कर रहा होता है तब उसको स्टीयर करना, तो व्हीकल का कंट्रोल खो जाता है जब स्किडिंग हो रही होती है यहाँ पर।
उसी वजह से आप क्या कर जाते हैं, गिर जाते हैं, एकदम से ब्रेक अप्लाई कर गए, करने पड़ गए। मान लीजिए सामने कोई रोड के ऊपर आ गया एकदम से और आप चल रहे थे साइकिल पे, आपने एकदम से ब्रेक लगाए और बैलेंस बिगड़ के गिर गए, तो वो क्या हो जाता है, कंट्रोल कम हो जाता है। इसीलिए एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम या एबीएस आ गया है आजकल की, जो भी हंड्रेड सीसी से ऊपर की बाइक्स हैं उनके अंदर भी कंपलसरी कर दिया, व्हीकल्स के अंदर भी जो है अच्छी टेक्नोलॉजी आ गई कि वो एकदम से ये व्हील को फ्रीज नहीं करते। वो ब्रेक्स कैसे करेगा कि आपका जो भी ब्रेकिंग पैड है, जो भी व्हील के साथ अटैच्ड हैं, उनको वो पकड़ के फिर छोड़ देगा, फिर पकड़ के फिर छोड़ देगा, ऐसे ऐसे अप्लाई करेगा, जिससे कि क्या होगा, आपके व्हीकल का जो मूवमेंट है वो व्हील का वो मेंटेन्ड रहेगा और स्पीड धीरे धीरे कम होती चली जाएगी। तो ब्रेकिंग भी हो रही है और व्हीकल के ऊपर आपका कंट्रोल भी अच्छा रहता है। तो जब भी आप टेस्ट ड्राइव लेने जाते हैं तो अक्सर वो क्या करेंगे, आपको जो भी कार होती है, कार आप लेके जाते हैं, मतलब ऐसे टाइम टू टाइम कोई नया व्हीकल अगर लॉन्च होता है, आपको बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट है कि हाँ अच्छी गाड़ियों के अंदर आपका इंटरेस्ट है, आपको ये चाहिए कि हाँ इस साल ये गाड़ी, अगले साल दूसरी, कल को ऐसा होगा इंशाल्लाह आपका, तो आप अपडेट करेंगे हर साल अपनी गाड़ी, तो आपका इंटरेस्ट होगा, तो आप जाएंगे, नए कोई कोई भी नया मॉडल आएगा तो वो क्या करेंगे, आपको एक ट्रैक बना होता है उनका, उसके ऊपर लेके जाएंगे, तो उसके ऊपर आपको अलग अलग, कहीं पे पानी गिरा रखा है, कहीं पे सैंड है, मिट्टी है, कहीं पर डर्ट है, कहीं पर ग्रेवल डाल रखे हैं, कुछ भी अलग अलग कंडीशन हर एक तरीके की, कैसे कैसे रोड्स हो सकती हैं, तो वो सारे रीजन दिखा के फिर वो आपको बोलेंगे कि ये देखो अब एकदम से टर्न के ऊपर भी अगर आप ब्रेक लगाएंगे, यहाँ पे टर्न पे आके एकदम से शार्प ब्रेक लगा दिए तो भी आपकी गाड़ी का कंट्रोल रहेगा, इसके अंदर एबीएस है, ये सारे फीचर्स हैं ऐसे। तो वो आपको बताते हैं कि स्किड नहीं करेगी, कि टर्न के ऊपर भी अगर आप ब्रेक लगा रहे हैं तो भी व्हील का मूवमेंट मेंटेन रहेगा, स्पीड रिड्यूस होती जाएगी और आप व्हीकल को कंट्रोल्ड वे में चला पाएंगे ब्रेकिंग के दौरान भी। तो ये सारी कहानी बताई किस लिए, सिर्फ एक शब्द समझने के लिए, और वो क्या है, स्किडिंग। कि स्किड क्या होता है, व्हील का मूवमेंट रुक जाएगा लेकिन व्हीकल लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन में चलता जाएगा। Just excuse me for one second. हाँ जी चले, अब देखिए ये बात हो गई स्किडिंग की। स्किड कब होता है, जबकि हम क्या बोलते हैं, आप साइकिल से बचपन में गिर के आते थे तो आप क्या कहते थे, घर वाले पूछते थे कैसे गिरे, घुटना कैसे छिला, आप बोलते थे बाइक स्लिप हो गई या साइकिल जो है वो स्लिप हो गई। ये स्लिप नहीं, ये स्किड हो जाती थी एकदम से ब्रेक लगने से। दूसरा क्या होता है कि बारिश के दिनों में आप चल रहे हैं, बारिश के दिनों में कहीं पर आपकी बाइक फंस गई, कीचड़ के अंदर बाइक फंस गई, अब उसका व्हील एक ही जगह पर घूमे जा रहा है, तो व्हील की मूवमेंट हो रही है लेकिन व्हीकल आगे नहीं जा रहा है। अब क्या हो गया यहां पर, आपकी सुपर बाइक फिर से, अब सुपर बाइक को किसका सामना करना पड़ रहा है, अब सुपर बाइक जो है उसको यहाँ पर बहुत सारा कीचड़ है, अब इसी पे मूवमेंट जो है इसका होता जा रहा है, यहीं पर आपका व्हील घूमे जा रहा है, तो इससे क्या हो जाएगा, आप क्या कह रहे हैं, ये स्लिपिंग हो रही है, ये क्या कर रहा है यहाँ पर, स्लिपिंग हो रही है। तो स्किडिंग के अंदर और स्लिपिंग के अंदर अंतर क्या है, स्किड में व्हील की मूवमेंट रुक जाएगी लेकिन व्हीकल आगे मूव कर जाएगा, लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन में डिस्टेंस ज्यादा कवर होगा एज कंपेयर टू जितना व्हील का मूवमेंट है। स्लिपिंग के अंदर क्या होगा, लेंथ की डायरेक्शन में, लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन में व्हीकल का मूवमेंट कम होगा और व्हील ज्यादा मूव कर जाएगा। अगर हम एक व्हील की बात करें तो एक व्हील के ऊपर आप एक कोई पॉइंट मार्क कर दीजिए, यहाँ पर कोई पिन लगा दीजिए, पिन मतलब नॉर्मल वाले जो मार्क करने के लिए, ऐसे नहीं उसके अंदर ही घुसा दिया आपने, तो एक पॉइंट मार्क कर दिया आपने, लेट से वो पॉइंट यहाँ मार्क कर दिया, और अब अगर ये पूरा ऐसे रोटेट करेगा तो आपको पता है कि टू पाई आर या फिर पाई डी डिस्टेंस ट्रेवल करने पर, टू पाई आर या फिर पाई डी डिस्टेंस अगर ये व्हील ट्रेवल करेगा तो क्या हो जाएगा, ये वापस से ये जो हमने यहाँ पर कोई मार्क किया था, कोई निशान लगाया था, ये निशान वापस यहीं पे आ जाएगा, इसी पॉइंट पे आ जाएगा यहाँ पर। तो पाई डी डिस्टेंस ट्रेवल करने पर जब नॉर्मली कोई व्हील अगर घूम रहा है, अगर स्लिपिंग का केस होगा, कोई बाइक स्लिप कर रही है, तो इसके एक रोटेशन में जब ये पूरा एक बार ऐसे घूम जाएगा तो इसके एक रोटेशन में स्लिपिंग के केस में क्या होगा, स्लिपिंग के केस में वो यहीं पर ही आ जाएगा। ये जो पॉइंट मार्क किया था ये एक रोटेशन पहले ही खत्म हो जाएगा अगर आप कह रहे हैं कि वो बाइक क्या हो गई, स्लिप हो गई। तो स्लिपिंग के केस में एक रोटेशन पूरा होने पर पाई डी डिस्टेंस ट्रेवल नहीं हो पाता है, लेकिन स्किड कर रहा है तो व्हील का मूवमेंट तो है कम, लेकिन व्हीकल आगे चलता जा रहा है, तो स्किड करने पर पाई डी डिस्टेंस से भी ज्यादा एक बार अगर ये पूरा घूम के आएगा यहां पर तो ज्यादा डिस्टेंस पाई डी से ज्यादा दूरी ये तय कर लेता है। ये होता है स्किडिंग के अंदर और स्लिपिंग के अंदर। हाँ, घर में ये नहीं पूछते हैं कि कैसे हुआ, क्या लगा, फिर वो ये कहते हैं और चला लो। आजकल जो है वो एक और यूज़ हो जाएगा, और फ़ोन चलाओ। अब चाहे गिरे कैसे ही होंगे, सामने वाले में किसी ने धक्का दे दिया होगा, मतलब धक्का क्या दे दिया होगा रोड के ऊपर, सामने वाले ने गिरा दिया होगा, लग गई होगी उसकी वजह से, लेकिन और फ़ोन चलाओ, और ईयरफोन लगा के जाओ, और गाने सुनो, और हीरो बनो। चलो नेक्स्ट, तो skidding if one revolution of wheel leads to longitudinal movement greater than pi d. तो स्किडिंग के केस में पाई डी से ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर लेता है अगर एक मूवमेंट हो जाए, एक रिवोल्यूशन हो जाए। स्लिपिंग के केस में क्या होगा, वो वहीं पर जल्दी जल्दी व्हील घूम रहा है, तो पाई डी डिस्टेंस ट्रेवल करने से पहले कोई एक पॉइंट यहां से यहां वापस आ जाता है।
नेक्स्ट, उसके बाद सरफेस की कैरेक्टरिस्टिक की अगर हम बात करें, highway के ही बात कर रहे हैं यहाँ पर, क्या-क्या फैक्टर्स जो हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं। सरफेस के अंदर अगर हम बात करें तो अनइवननेस इंडेक्स होता है। अनइवननेस इंडेक्स, जब आप highway पे जा रहे हैं आपको कोई गड्ढे एज it is दिखाई नहीं दे रहे हैं, डायरेक्टली नहीं दिख रहे हैं आपको, लेकिन फिर भी आपकी व्हीकल जो है वो ऐसे ऐसे मूवमेंट आपको ऑब्जर्व होती होगी highway पे, तो वहां पर क्या बने हुए हैं, बम्प्स बने हुए हैं। क्या बने हुए हैं, बम्प्स बने होते हैं। तो इनको हम पहचानते हैं किससे, बम्प इंडिकेटर हमारे पास होता है, बम्प इंटीग्रेटर, इसकी मदद से वहां पर हम पहचानते हैं कि कितने इस रोड के ऊपर बम्प्स हैं या फिर कितनी अनड्यूलेशंस हैं इस तरीके से इस रोड के सरफेस के ऊपर। उसके रीजंस क्या हैं, जब हम बात करेंगे यहाँ पर कि इसके अंदर क्रैकिंग आती है या फिर मटेरियल जो है उसके नीचे या सब ग्रेड जो है उसके अंदर अनइवन सेटलमेंट्स आ गई हैं, उनके कारण भी हो सकता है, तो उनके बारे में तो बाद में बात करेंगे। लेकिन सरफेस की क्या-क्या प्रॉपर्टीज हैं, कैरेक्टरिस्टिक क्या-क्या है, इनके बात कर रहे हैं। तो अनइवननेस इंडेक्स ये मेजरमेंट है अनड्यूलेशन बताने का कि आपकी रोड जो है उस पर कितने बम्प्स हैं, इसको बताने का ये मेजरमेंट है। तो ये बम्प इंटीग्रेटर से हम बताते हैं, कुछ ऐसा दिखता है यहाँ पर, इसको किसी व्हीकल के पीछे लगा देते हैं, ये मेजर करता जाता है कितने बम्प्स वहां पर हैं। अब किस सरफेस को बोलेंगे अच्छा सरफेस है, किस सरफेस को बोलेंगे सेटिस्फैक्ट्री है, किसको बोलेंगे नहीं है, अनसेटिस्फैक्ट्री सरफेस है यहाँ पर। तो अगर 1500 mm से कम हो पर किलोमीटर के अंदर जो वैल्यू है अनइवननेस इंडेक्स की जो बम्प इंटीग्रेटर से मिलती है हमें, अगर वो 1500 mm पर किलोमीटर से कम है तो गुड है, सेटिस्फैक्ट्री है अगर 2500 तक है तो, और अगर 3200 से ज़्यादा है तो हम कहेंगे कि वो अनसेटिस्फैक्ट्री है, up to a speed of 100 kilometre per hour. अब आप ऐसे देखते होंगे ना, रोड के ऊपर गड्ढे ना हो तो भी आप तेज स्पीड में अगर चल रहे हैं तो भी आपका व्हीकल ऐसे ऐसे मूवमेंट करता रहता है चलते चलते, तो वो क्या होते हैं, बम्प्स होंगे, उनकी वजह से करेगा, तो ये हम पता करते हैं। ट्रैफिक वॉल्यूम के अकॉर्डिंग बात करें, किस रोड को आप हैवी बोलते हैं, heavy traffic road, medium traffic, light traffic road, इससे रिलेटेड एज सच कोई क्वेश्चन नहीं है, फिर भी नोट्स में एक बार बस आप इसको लिख के रख लें कि कब आप बोलते हैं हैवी ट्रैफिक रोड है, कब वेरी हैवी है, कब मीडियम है, लाइट ट्रैफिक है। एज सच अब तक इनसे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं है। ये व्हीकल्स पर आ रहे हैं या फिर ट्रैफिक वॉल्यूम के अकॉर्डिंग है, ये आपका ग्रेटर देन 600, 251 से लेके 600, 70 से 250, लेस देन 70। नेक्स्ट, टनेज के अकॉर्डिंग, वेट के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो टनेज के अकॉर्डिंग या वेटेज के अकॉर्डिंग ये आपके पास वेरी हैवी ट्रैफिक रोड्स होती हैं आपके पास, हैवी, मीडियम, ये तो 1524, 1017 से 1524, 508 से 1017, और लेस देन 508। ये वैल्यू बस एक बार नोट्स में लिख लीजिएगा, इससे ज़्यादा जो है अभी के लिए इस पर मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं Geometric Design Element की। क्रॉस सेक्शन के एलिमेंट, साइड डिस्टेंस के, हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट, वर्टिकल और इंटरसेक्शन। क्रॉस सेक्शन में मतलब आप रोड पे खड़े हो जाएँ तो आपको क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलेगी उस, उस पर्टिकुलर सेक्शन पे, कि आप क्या कहें, आप कोई रोड है, highway है, इस पे आप खड़े हो जाएँ और आप यहाँ से लेके यहाँ तक एक लाइन खींच दें। इस लाइन को खींच के आप इस लाइन के ऊपर चीज़ें देखें क्या-क्या दिख रहा है आपको इस लाइन में आता हुआ, तो क्रॉस सेक्शन देख रहे हैं आप इसका यहाँ पर, तो वो देखेंगे। साइड डिस्टेंस की बात करेंगे तो साइड डिस्टेंस मतलब आपको सामने से कितनी दूरी पर कम से कम कोई चीज़ दिख जाए कि आप ब्रेक अप्लाई करें तो गाड़ी रुक जाए उससे कोलिजन होने से पहले, या फिर आप टर्न ले रहे हैं, कोई इंटरसेक्शन पे जा रहे हैं, या फिर तो उस तरफ से कोई व्हीकल आ रहा है, जैसे आप ऐसे एक रोड ये थी, दूसरी रोड ये थी, तो यहाँ से कोई आता हुआ व्हीकल आपको यहाँ से जब आप आ रहे थे तो कब दिख जाए कि इन दोनों का कोलिजन अवॉइड हो जाए, इनकी बात करेंगे। Sight distance consideration, horizontal alignment, vertical alignment, इनके बारे में बात कर चुके हैं। अब आगे बढ़ते हैं। Highway के क्रॉस सेक्शन के जो एलिमेंट्स हैं इनकी बात की जाए। Highway के क्रॉस सेक्शन एलिमेंट के अंदर सबसे पहले आता है कैरिज वे। कैरिज वे मतलब वो रास्ता जिसके ऊपर आप वो पर्टिकुलर विड्थ जिसके ऊपर आप क्या कर रहे हैं, आपका व्हीकल चलेगा। तो कैरिज वे जो है आपको सिर्फ इतनी डायमेंशन की बात कर रहे हैं जिसके ऊपर आपके व्हीकल चलने वाले हैं, ठीक है, मूव करेंगे highway के ऊपर, तो ये क्या कहलाता है, कैरिज वे कहलाता है। अब लेन की भी बात कर लेते हैं कि ये एक रोड थी, इस तरफ आप जा रहे थे तो एक लेन इस तरफ थी, एक लेन इस तरफ है, तो दो लेन है यहाँ पर, टू लेन रोड है। इसके ऊपर व्हीकल इस डायरेक्शन में जा भी सकते हैं, इस डायरेक्शन में आ भी सकते हैं। तो दो लेन वाली रोड है जिसपे टू वे ट्रैफिक है, टू लेन रोड है जिसके ऊपर टू वे ट्रैफिक है। क्या है इसके ऊपर, दो लेन थी और टू वे ट्रैफिक, मतलब इस तरफ से व्हीकल जा भी सकते हैं, इस तरफ से व्हीकल आ भी सकते हैं यहाँ पर, तो two lane two way road है यहाँ पर। अब बात करें अगर साइड में आपको जो पोर्शन दिखाई देता है इस लाइन से लेफ्ट के से, इस लाइन से जो साइड में, इसे कहते हैं हम शोल्डर। यहाँ पर ये क्या कहलाता है, शोल्डर कहलाता है। Then comes, उसके बाद साइड में यहाँ पर आपको फुटपाथ भी दिखाई देती है, शोल्डर्स या उनके डायमेंशंस के भी थोड़ी देर में बात करेंगे। एक आपको दिखाई देता है मीडियन या फिर सेपरेटर, या जिसे हम क्या बोल देते हैं, डिवाइडर बोल देते हैं ना, इस तरफ वाली रोड को इस तरफ वाली रोड से सेपरेट करने के लिए, या फिर ये कह लीजिए कि ये, ये वाली साइड जो है जाने के लिए, ये वाली दो लेन सिर्फ आने के लिए है, तो फोर लेन का ये highway है, तो दो और दो इस तरफ आपके पास, तो दो जाने के लिए, दो आने के लिए यहाँ पर, तो फोर लेन डिवाइडेड कैरिज वे है।
चार लेन है, एक दो तीन चार, फोर लेन है और बीच में डिवाइड कर रखा है, डिवाइडेड है, जिससे कि आने जाने वाले ट्रैफिक जो है वो सेपरेटेड रहे यहाँ पर। या इसे हम एक और टर्म यूज कर लेते हैं, इसे ड्यूअल कैरिज वे बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं हम? ड्यूअल कैरिज वे बोलते हैं। बीच में जो आप देखते हैं डिवाइडर कह लीजिए, मीडियन कह लीजिए, सेपरेटर कह लीजिए। एक टर्म और यूज होती है कि आप highway पे जा रहे थे और आप ऐसे बोलते हैं ना कि उस तरफ जाना है, यू टर्न लेना है, तो कट कहाँ पे आएगा, जनरल लैंग्वेज में यूज कर लेते हैं ऐसा वर्ड, कट कहाँ पे आएगा, कट क्या है, तो उसे हम बोलते हैं गैप इन मीडियन बोलते हैं। गैप इन मीडियन, ये मीडियन जो चल रही थी इसमें बीच में गैप होगा यहाँ पर अगर, तो आपका व्हीकल यहाँ से यहाँ यू टर्न ले सकता है या फिर इसको इस साइड से उस तरफ जा सकता है, तो उसे गैप इन मीडियन बोलते हैं। ये बातें हो गई किसकी, मीडियन या सेपरेटर आपके पास है। और क्या-क्या दिखता है आपको highway पे? और आपको दिखता है साइड में रेलिंग्स बनी हुई, या रेल कह देते हैं हम जिसे, गार्ड रेल्स आपको देखने को मिलती है। गार्ड रेल्स किस लिए होती हैं कि आपका उस तरफ से मान लीजिए यहाँ पर कोई है, फॉरेस्ट रीजन है, तो कोई एनिमल्स हैं वो एकदम से ना आ पाए, आसपास कोई लोग रह रहे हैं तो एकदम से कोई बच्चे जो हैं वो भाग के एकदम से रोड के ऊपर ना आ जाए, तो यहाँ पर आपका, क्योंकि highway के ऊपर तेज स्पीड में गाड़ियां चल रही हैं, पॉसिबल नहीं हो पाता है कि सडनली कोई एकदम से कोई अगर ऑब्स्ट्रक्शन आ जाए रोड के ऊपर और उसे एकदम से ब्रेक लगा के अवॉइड किया जा सके उस कॉलिजन को, इसलिए सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये हम लगा देते हैं। और जो है कुछ और अलग टाइप की आजकल जो है नई नई रिसर्च चल रही है, नई नई इन्वेंशन आ रहे हैं कि कैसे और सेफ्टी इंश्योर की जा सके। तो गार्ड रेल्स के अंदर जो है वो आपके एक तरीके से रोलिंग रेल्स होती हैं, ऐसे एक तरीके के सिलेंड्रिकल आपके रबर के यहाँ पर रेलिंग्स लगाई होंगी, तो उससे अगर कोई जो व्हीकल है मान लीजिए चलाते चलाते किसी को नींद आ गई रात को, तो ऐसे तो इन रेल्स में टकराएगा तो व्हीकल को भी बहुत डैमेज होगा, जो उसको चला रहा है उसको भी डैमेज होगा वहां पर, उसको भी नुकसान पहुंचेगा। तो इसके बजाय अगर आप वो यूज कर लेते हैं तो वो क्या करेंगे, वो सिलेंड्रिकल शेप में होंगे, जैसे इससे टकराएंगे तो वो वापस उसे रोड पे डाइवर्ट कर देंगे, उस यूजर को वापस रोड पे डाइवर्ट कर देंगे। एक बार हल्का सा कोलिजन होगा, उससे इतना डैमेज भी नहीं होगा, यूजर एक्टिव भी हो जाएगा और फिर वापस व्हीकल को कंट्रोल भी कर सकता है। तो ऐसे धीरे धीरे विद टाइम ऐसी चीजें जो हैं वो सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से धीरे धीरे इनकलकेट करते जाते हैं हम हमारे highway के अंदर। लेकिन इन जनरल जो जनरली आपको दिखाई देते हैं वो गार्ड रेल्स दिखते हैं आपको यहाँ पर। नेक्स्ट आती है हमारे पास कर्ब, जो आउटर रेज्ड पोर्शन होता है रोड के सरफेस के pavement के साइड में जो उठा हुआ पोर्शन होता है, इसे हम क्या कहते हैं, कर्ब कहते हैं। जैसे यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ये भी क्या है, कर्ब है, उठा हुआ पोर्शन जो होता है यहाँ पर कर्ब कहलाता है। अब बात आती है कैरिज वे की। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कहाँ से शुरू होते हैं? कैरिज वे की अगर हम बात करें तो ये ट्रैफिक को कैरी करता है, ट्रैफिक इसके ऊपर चलेगा। सिंगल लेन का कैरिज वे है तो उसकी विड्थ होती है तीन पॉइंट सात पांच, तीन दशमलव सात पांच metre single lane. Objective question के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट। आज का होमवर्क ये सारे टेबल्स याद करने हैं, जो जो इंपॉर्टेंट बताएं वो वैल्यूज याद करनी है। डेली डेली जितना याद करते जाएंगे उतना आसान है। Highway engineering के अंदर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक Geometric Design ही है।
ठीक है, अब देखो 3.75 मीटर कहेंगे सिंगल लेन अगर आपके पास है, जैसे गांव में आप देखते होंगे सिंगल लेन की अगर रोड है, सिंगल लेन है और उस पर टू वे है कि उस पर व्हीकल आ भी रहे हैं जा भी रहे हैं, तो क्या होगा 3.75 मीटर, तो यहाँ से आपका व्हीकल इतनी जगह लगभग ऑक्यूपाई कर लेता है। सामने से भी कोई व्हीकल आ जाएगा तो इसको थोड़ा सा साइड में करना पड़ेगा, फिर उसके बाद ये निकलेगा, फिर ये जाएगा। तो सिंगल लेन है अगर आपके पास तो उसकी विड्थ जो है कैरिज वे की वो कितनी मानते हैं हम, 3.75 मीटर। ड्यूअल लेन है और कोई कर्ब आसपास में आपने रेज्ड बॉर्डर्स जो है वो प्रोवाइड नहीं कर रखी तो 7 मीटर। अगर आपने कर्ब प्रोवाइड कर रखा है, जैसा आपको यहाँ पर फोटो में दिखाया, ये कर्ब अगर प्रोवाइडेड है तो आप उसके इसमें कितना यूज करेंगे, 7.5 मीटर। विद, विद कर्व तो 7.5, विदाउट कर्व तो 7 मीटर हम यूज करते हैं। मल्टी लेन है, 4 लेन, 5 लेन, 4 लेन, 6 लेन, इस तरीके से मल्टी लेन वाला है तो पर लेन के लिए 3.5 मीटर, पर लेन के लिए 3.5 मीटर पर लेन। इंटरमीडिएट लेन आपके पास है तो उसे 5.5 मीटर हम यूज कर लेते हैं कि ना तो वहां पर मल्टी लेन हो सकता है, उनके बीच का कुछ अगर है तो वो 5.5 मीटर विड्थ हम कंसीडर करते हैं। नेक्स्ट, शोल्डर्स किसे बोलते हैं? शोल्डर अगर आप बात करें, जब आप highway पे चल रहे हैं तो ज़रूरत पड़ जाती है रुकने की, ऐसा पॉसिबल नहीं है कि हाँ आप अगर दिल्ली से चले तो जयपुर तक सीधे सीधे बस चलते जाएं, कहीं ना कहीं ज़रूरत पड़ेगी अगर व्हीकल को पार्क करने के लिए, रोकने के लिए साइड में रोड के ऊपर ही, तो आपको ज़रूरत पड़ेगी शोल्डर्स की। तो ये इस लाइन से साइड में जो स्पेस है यहाँ पर आप ला के व्हीकल को पार्क कर सकते हैं। एक चीज़ आप सिंपल सी ध्यान रखते ही होंगे, जब व्हीकल आप चला रहे हैं highway के ऊपर तो एक ऐसे एरो वाला निशान होता है। एक तो आपकी गाड़ी के अंदर लेफ्ट इंडिकेटर, राइट इंडिकेटर होते हैं, लेफ्ट टर्न लेना है, राइट टर्न लेना है, अकॉर्डिंगली आप उनको यूज़ करते हैं। एक ऐसा साइन होता है, ऐसा सिंबल होता है, जनरली डैशबोर्ड पे सेंटर पे होता है, तो उस पर अगर प्रेस कर देते हैं तो आपके जो व्हीकल के चारों इंडिकेटर है, फ्रंट वाले दोनों भी और पीछे वाले दोनों भी, वो एक साथ ब्लिंक करना शुरू कर देते हैं। उसका मतलब क्या होता है कि ये हम इंडिकेट कर रहे हैं जो भी हमसे पीछे व्हीकल आ रहा है उसको कि ये हमारी गाड़ी अभी रुकने वाली है, या इन्हें पार्किंग लाइट्स भी बोल देते हैं जनरली। तो इनका भी यूज़ करना चाहिए अगर ऐसा कुछ कर रहे हैं तो। आप जब highway पे जा रहे हैं तेज़ स्पीड के अंदर 100 किलोमीटर पर आवर पे जा रहे हैं, फिर उसके बाद आपके दोस्त ने बोला कि आगे जो है चाय वाय पीते हैं, थोड़ा ब्रेक लेते हैं या फिर रुकते हैं एक बार साइड में, तो क्या करते हैं, पार्किंग लाइट्स ऑन करेंगे, फिर उसके बाद जो है लेन से धीरे धीरे बाहर जाएंगे और यहाँ पर साइड में रोक देंगे आप यहाँ पर। तो shoulders are provided to accommodate stopped vehicles and to provide lateral confinement to the pavement layer. एक तो काम यह है कि रुके हुए व्हीकल को रोकने का, और दूसरा ये जो pavement की लेयर थी इसको साइडवेज कन्फाइनमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं। ये, ये शोल्डर वाले जो जगह है ये क्या कर रही है, इस pavement की जो लेयर थी ना, इसका मटेरियल जो था इसको ये ऐसे साइड में ऐसे दबा के रखे हुए, उसको साइड में ऐसे क्या किए हुए, पुश करके रखे हुए, कन्फाइन करके रखी हुई है इसको ये यहाँ पर।
Next, desirable width of shoulder 4.5 metre है with a minimum of 2.5 on a dual rural highway. Two lane highway के ऊपर अगर हम बात करें तो 2.5 मीटर तो कम से कम होना ही होना चाहिए ये साइड वाला, और 4.5 मीटर डिजायरेबल है अगर आप प्रोवाइड कर सकते हैं तो, ठीक है। हाँ, हैजर्ड लाइट भी होता है ये, और आपकी व्हीकल के अंदर जो कभी पंक्चर हो जाता है अगर, तो आप देखेंगे तो जो नई गाड़ियाँ होती हैं उनके अंदर एक ऐसा हैजर्ड वाला साइन कह लीजिए, या ये ट्रायंगल वाला एक साइन भी रिफ्लेक्टर वाला दिया होता है। गाड़ी जब रुक गई है तो पीछे वो आप लगा दीजिए, जिससे आने वाले व्हीकल्स को पता लग जाए ये रुकी हुई गाड़ी है। चलो नेक्स्ट, कर्व्स की बात करें तो ये बाउंड्री बताता है pavement और शोल्डर के बीच में, या फिर आप फुटपाथ और मीडियन जो इनके बीच में ये बाउंड्रीज इंडिकेट करते हैं। मीडियन जो होती है डिवाइडर कह देते हैं जिसे हम, तो मीडियन ट्रैफिक सेपरेटर कहते हैं हम, ट्रैफिक को सेपरेट कर देता है, आने वाला ट्रैफिक जाने वाला ट्रैफिक इनको अलग अलग रखता है, ट्रैफिक सेपरेटर हम इसे कहते हैं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता है इसके डायमेंशन से रिलेटेड कि विड्थ जो है मीडियन की ब्रिज के ऊपर अगर है तो, क्योंकि ब्रिज जो आप बनाते हैं तो ब्रिज के लिए बहुत सारे पैसे चाहिए, खूब खर्चा लगता है उसके अंदर, तो ऐसा नहीं है कि ब्रिजेस के ऊपर बहुत बड़े बड़े मीडियन जो हैं वो प्रोवाइड करें आप, वहाँ पर वैसे भी स्पीड लिमिटेड होगी। तो मिनिमम विड्थ जो है रूरल highway पे 5 मीटर की हो, उसे 3 मीटर तक रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं हम। अगर बात करें ब्रिजेस की तो ब्रिज के ऊपर 1.2 से लेके 1.5 मीटर तक हो सकता है। Transition in median should be 1 in 20 से लेके 1 इन 15 तक। ट्रांजिशन इन मीडियन की अगर हम बात करें, जैसे आप मीडियन की बात कर रहे हैं, अब मीडियन को ऐसे ले जाके नहीं कर सकते। आप इमेजिन करें एक ऐसी सिचुएशन, और कई जगह ऐसा होता भी है, आप रोड पे जा रहे हैं, ये रोड थी, इसके बीच में मीडियन था, ठीक है, आप जा रहे थे, आप यहाँ पर, आपके आगे एक कार और आपके आगे एक कार और इसके आगे कुछ नहीं है। अब क्या किया, यहाँ पर मीडियन मान लीजिए कि क्या हो गया, एकदम से यहाँ पर वाइड हो गया। मान लीजिए कोई ब्रिज पे चढ़े थे आप, तो ब्रिज पे मीडियन कम था, फिर यहाँ पे एकदम से ऐसे यहाँ से वाइड मीडियन था, यहाँ पे भी ऐसे था। अब आपने क्या देखा, अब ये व्हीकल जा रहा था, इसके आगे तो कोई था नहीं, इसे तो दिख गया, यहाँ से एकदम से मीडियन जो है उसको आपने क्या कर रखा है, वाइड कर रखा है, तो ये तो क्या कर लेगा, एकदम से फटाफट, एकदम फटाफट घुमाया निकल लेगा, ये भी निकल लेगा, आपको दिखेगा ही नहीं। आप क्या करेंगे, प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी आपके लिए एकदम से। तो ये जो ट्रांजिशन की अगर हम बात करें, या फिर अगर हमें मीडियन जो है इसको कैसे विड्थ इसकी कम करनी है, ज़्यादा करनी है, इनकी अगर हम बात करें तो ट्रांजिशन की बात करें 1 इन 20 से लेके 1 इन 15 तक ये रहना चाहिए, एकदम से ऐसे नहीं प्रोवाइड कर देंगे।
क्लियर? तो मीडियन का काम ट्रैफिक को सेपरेट करना। विड्थ की अगर हम बात करें कि रूरल एरियाज के अंदर अगर हम बात करें 5 मीटर, रिस्ट्रिक्ट कर दें अगर लेन विड्थ की, अगर जैसे सिटीज़ की बात करें तो वहाँ पे हमारे पास इतना स्पेस नहीं होता है कि आप वहाँ पर आर्टीरियल रोड जो होती हैं या जो सिटी के मेन कमर्शियल एरियाज़ हैं वहाँ से जो सड़क पास कर रही है, तो इतना स्पेस नहीं होता है वहाँ की बड़ी बड़ी मीडियन प्रोवाइड करें हम, तो वहाँ पे उसको हम रिड्यूस कर सकते हैं। और इन जनरल highway के लिए 3 मीटर कम से कम कोशिश करनी चाहिए। Width of median for bridges 1.2 से लेके 1.5, ट्रांजिशन इन मीडियन 120 से लेके 1 इन 15 तक होता है। नेक्स्ट, रोड मार्जिन्स आपकी बनाई हुई होती हैं। रोड मार्जिन्स आपको क्या बताती हैं कि कहाँ तक आपकी रोड की जगह है या फिर आसपास के जो एरियाज हैं। अब होता क्या है कि जैसे कोई पता लगता है कि यहाँ से कोई नई सड़क बनने वाली है या फिर प्रेजेंट रोड जो है वो थोड़ी सी और उसकी जो विड्थ है, कैरिज वे की विड्थ बढ़ने वाली है, तो लोग क्या करते हैं वहाँ पर ज़मीन खरीद लो, यहाँ पे खूब सारे प्लॉट ले लो, यहाँ पर बिल्डिंग बना लो, कल को highway बनेगा, ऐसे ग्रोथ है वैसे ग्रोथ है, ठीक है करना भी चाहिए ये सारी चीज़ें, लेकिन क्या करने लग जाते हैं, बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट, रिबन डेवलपमेंट बोल देते हैं, वो ग्रोथ होनी शुरू हो जाती है बिल्कुल highway के पास पास में, और फिर उस पर अनऑथराइज जो है कंस्ट्रक्शन वो भी होने शुरू हो जाते हैं कि लोग जो है जहाँ तक बनानी चाहिए उनकी कोई शॉप बनानी है, कुछ भी है, कोई कंस्ट्रक्शन करना है, खुद की कोई बिल्डिंग बनानी है, उसको थोड़ा थोड़ा आगे खींचते खींचते आगे चलते आएंगे। ढाबे बना रखे हैं तो खुद का ढाबा बना लिया, फिर उसके आगे उसके चाय वाला आ गया, उसका चाय वाले के आगे कुल्फी वाला खड़े हो जाएगा, फिर उसके बाद उससे आगे क्या आ जाएगा, पार्किंग का एरिया बना लेंगे, तो खींचते चले जाते हैं। तो ये सारा जो डेवलपमेंट है ये रुक पाए, ऐसा एक रिस्ट्रिक्ट कर दें कि हाँ इससे आगे कोई भी बिल्डिंग एक्टिविटी जो है वो नहीं होगी, तो इन्हें हम मार्जिन्स की हेल्प से हम बता देते हैं कि हाँ ये इतनी जगह जो है रोड की जगह है, सरकारी जगह है, इसके ऊपर आप कोई कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते हैं। आप जब जे ई बन जाएंगे तो क्या होगा, अब तो आप सरकार के हैं, सरकार के बारे में सोचेंगे तो ये आपकी जगह है, तो कोई और जो है इसको ऑक्यूपाई ना करे, इसके लिए हम क्या करते हैं, रोड मार्जिन्स जो हैं ये बताते हैं। The portion of the road beyond the carriageway and on the roadway can generally be called as road margin. Road margin total जो भी एरिया आपके पास आ जाता है इसे हम कहते हैं राइट ऑफ वे कह देते हैं। टोटल एरिया जो भी आपका यहाँ पर है रोड मार्जिन से लेके बाउंड्री टू बाउंड्री तक का, ये आपका कैरिज वे था, फिर शोल्डर्स था, फिर साइड में आपने स्लोप प्रोवाइड किया, पानी जो भी आए वो नीचे निकल जाए यहाँ पर, फिर यहाँ पर ड्रेन्स बना रखे हैं जिनसे पानी निकलेगा, फिर उसके बाद यहाँ तक रोड बाउंड्री आ गई, फिर बिल्डिंग लाइन, कंट्रोल लाइन, ये हम बना देते हैं यहाँ पर। राइट ऑफ वे क्या है, टोटल विड्थ ऑफ रोड या फिर land width, width of land acquired for road along its alignment. It should be adequate to accommodate all the cross-sectional elements of the highway. Right of way के अंदर सब कुछ आ गया, यहाँ पर बाउंड्री आ गई, लॉन्गिट्यूडिनल ड्रेन आ गई, साइड स्लोप आ गया, शोल्डर आ गया, यहाँ पर कैरिज वे आ गया बीच में, इसके ऊपर आपके व्हीकल्स चलते हैं, फिर साइड में शोल्डर्स बना रखे हैं आपने, फिर स्लोप्स, फिर पानी यहाँ से निकल जाएगा।
राइट ऑफ वे के अंदर ये सब कुछ आ गया। To prevent ribbon development along highways, control lines and building lines may be provided. कि यहाँ की जो डेवलपमेंट हो रही है ये आगे बढ़ती ना चली जाए, इसको रोकने के लिए कंट्रोल लाइंस का यूज किया हमने यहाँ पर। Building line represents a line on either side of the road, दोनों तरफ है, इस तरफ भी बिल्डिंग लाइन, इस तरफ भी बिल्डिंग लाइन, दोनों तरफ रोड है, which represents the nearest limits of future, sorry, building line represents a line on either side of the road between which and the road no building activity is permitted at all. कि बिल्डिंग लाइन के बाद से आप कोई भी यहाँ पे बिल्डिंग एक्टिविटी जो है वो इन्वॉल्व नहीं होगी। कंट्रोल लाइन एक लाइन बता रही है कि फ्यूचर में ज़्यादा से ज़्यादा जो बिल्डिंग की एक्टिविटीज़ है वो यहाँ तक हो सकती हैं, कुछ भी काम हुआ, और इससे आगे बिल्डिंग लाइन से आगे कुछ भी नहीं होगा यहाँ पे। नेक्स्ट राइट ऑफ वे हो गया। क्रॉस स्लोप या फिर कैम्बर की अगर हम बात करें तो कैम्बर आप देखते होंगे highway के ऊपर, अगर ऐसे highway को काट के आप देख रहे हैं ऐसे, अब इसके ऊपर आपका व्हीकल ऐसे चलता है, आप ऐसे इस डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो इसके ऊपर जो स्लोप प्रोवाइडेड होता है ऐसे, ताकि बारिश आए तो बारिश का पानी ऐसे निकल जाए, ड्रेनेज प्रॉपर रहे, तो इसे हम क्या बोल देते हैं, कैम्बर बोल देते हैं यहाँ पर। तो कैम्बर को प्रोवाइड करने का कारण होता है कि जो सरफेस वाला पानी है, बारिश से जो पानी आया वो इसके अंदर नीचे ना एंटर कर पाए, क्योंकि pavement के सब ग्रेड को भी वो खराब करेगा, इसको भी खराब करेगा, तो वो खराब ना करे पानी यहाँ पर इस पर टिके ही ना, जैसे ही आया साइड में निकल जाए, इसके लिए कैम्बर प्रोवाइड कर देते हैं हम यहाँ पर। तो कैम्बर प्रोवाइड करेंगे अगर हैवी रेन होगी, कंक्रीट या बिटुमिनस का सरफेस है, बिटुमिन या फिर कंक्रीट से बना हुआ, तो 2% प्रोवाइड करेंगे हैवी रेन में और 1.7% प्रोवाइड करेंगे लाइट रेन के केस में। ग्रेवल या वाटर बाउंड मैकेडम है आपके पास, वाटर बाउंड मैकेडम कल आपको बताया था ना कि छोटी छोटी क्रश की हुई रॉक्स है और एक उनकी डस्ट है बहुत छोटी, और अब क्या कर दिया, प्रेशर से उनको हमने जमा दिया अच्छे से, तो वो वाटर बाउंड मैकेडम कह देते हैं। फिर जब व्हीकल चलते हैं एब्रेजन होता है, वो धूल मिट्टी थोड़ी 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 डस्ट उसकी उड़ती है, बारिश आ गई अगर उसके ऊपर तो फिर वो कीचड़ होना शुरू हो जाता है, मड होना शुरू हो जाता है, फिर व्हीकल्स उसके ऊपर से निकलते हैं तो फिर वो और ही उसको बेहतरीन कर देते हैं। तो ग्रेवल या वाटर बाउंड मैकेडम जो है इस केस में 3% और 2.5% अगर लाइट रेन है तो। अर्दन अगर बना हुआ मिट्टी से तो 4% और 4% हम प्रोवाइड करते हैं। कैसी शेप हो सकती है, पैराबॉलिक शेप का प्रोवाइड कर दो रोड के ऊपर ऐसा, या स्ट्रेट प्रोवाइड कर दो ऐसे सीधा, फिर उसके बाद ऐसे सीधा, या फिर आप स्ट्रेट फिर पैराबॉलिक फिर स्ट्रेट, ऐसी शेप आप रोड को दे सकते हैं। ये आपका कैम्बर हो जाता है। अब आगे आते हैं साइड डिस्टेंस के कंसिडरेशंस, इनको पढ़ेंगे अगली कक्षा के अंदर। और आने वाले एक दो दिन के अंदर दोस्तों थोड़ा बहुत टाइम के साथ आप मैनेज कर लीजिए। आज हमने सुबह 8 बजे क्लास शुरू की, तो थोड़ा सा कुछ ऐसा पर्सनल इमरजेंसी चल रहा है मेडिकल से रिलेटेड, तो हॉस्पिटल वगैरह पूरा दिन लगभग वहीं निकल जाता है, रात को भी वहीं पे। बीच बीच में I am trying my maximum कि हाँ जब भी जैसे भी जितना टाइम निकल पाए वहाँ पे हम क्लासेस करते रहें ताकि आपकी पढ़ाई इम्पैक्ट ना हो, वो भी आप करते रहें। टाइमिंग के साथ आप थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिएगा कि हाँ आने वाले जो अभी नेक्स्ट वीक है उसके अंदर से आपको पूरा फिक्स शेड्यूल होगा, किस टाइम कौन सी क्लास होनी है वो तभी होगी। लेकिन अब जैसे जैसे बीच में टाइम मिल पाता है वैसे वैसे अरेंज कर लेंगे अपन। ठीक है दोस्तों, thank you so much. मेरा नाम है संदीप। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो आप लाइक कर दीजिए, और अगर आप civil 101 पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को हिट कर दीजिए, साथ ही साथ में बेल आइकन भी आप प्रेस कर सकते हैं, जिससे कि आपको जैसे civil 101 पर कोई भी नया सेशन आएगा जैसे भी वो इंस्टेंटली आपको अपडेट मिल जाएगा। वीडियो स्ट्रीम खत्म होने के बाद आप कमेंट करके भी हमें बता सकते हैं ये सेशंस आपको कैसे लगते हैं, या आपके जो भी वैल्यूएबल फीडबैक सजेशंस हैं, they are always most welcome and very valuable to us. Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।